नमस्कार, मैं हूं नगमा, स्वागत है आपका हमारे इस खास टेलीथॉन में। मेरे साथ मेरे सहयोगी Sikta Deo. देश और दुनिया का मौसम बदल रहा है, ये हम हर दिन देख रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। एक गंभीर खतरा छुपा है इस वाक्य में, हम पहचानते हुए भी उससे लेकिन आंखें बंद किए हुए हैं। हमारे घर जो हैं वो तपती हुई भट्टियों में बदल गए हैं और हमारे शहर उमस भरे गैस चेंबर होते जा रहे हैं। हमें ये लगता है कि बारिश से राहत मिलेगी, लेकिन जब बारिश आती है तो एक नई आफत साथ लाती है। लगता है कि गर्मी जल्द जाएगी, लेकिन वो खत्म होने का नाम नहीं लेती। तो किस तरह हम बना रहे हैं अपने घर और किस तरह बसा रहे हैं अपने शहर और किस तरह हमारी वजह से बदल रहा है मौसम।
नमस्कार, बिल्कुल हमने हमें पता है कि नहीं चलता कब बारिश होगी, कब गर्मी पड़ेगी। देश के एक हिस्से में फसलें सूख जाती हैं तो दूसरे हिस्से में डूब जाती हैं। हम सब इसके लिए जिम्मेदार हैं। हम सब जैसे खौलती हुई गली के बंद मुहाने की तरफ बढ़ रहे हैं। सवाल है, इसके आगे क्या कोई रास्ता है? क्या हम विवेक और तकनीक की मदद से ऐसे घर, ऐसे शहर बना सकते हैं जहां बिजली कम जले, जहां एसी की जरूरत ना पड़े, जहां ग्रीन हाउस गैसें ना निकले, जहां ओजोन परत के सुराख सिलने का कोई इंतजाम हो? तो अगले दो घंटे में हम करेंगे इन्हीं मुद्दों पर बात। गर्मी में पिघलती बारिश में ढहते शहर।
तो यही है हमारा टेलीथॉन का जो आ, मुद्दा है आज का, गर्मी में पिघलते और बारिश में ढहते शहर।
कभी heatwave से बुरा हाल तो कभी बारिश से बेहाल। जाहिर है निर्माण से लेकर तकनीक में कुछ नया करने की जरूरत है। आपकी सलाह क्या है?
आपकी क्या सलाह है ज़रूर हमें भेजिए। व्हाट्सएप मैसेज आप कर सकते हैं हमें, और व्हाट्सएप नंबर है ये nine five zero six nine nine two four four. और हमारे साथ स्टूडियो में एक एक करके जुड़ेंगे सभी मेहमान भी। लेकिन पहले आपको ये दिखाना चाह रहे हैं कि हमारे मौसम का हाल क्या हो रहा है।
बिल्कुल, क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों हो रहा है कि जिन इलाकों में गंभीर सूखा पड़ रहा था वहां एकाएक बारिश कैसे हो जाती है, बाढ़ वहां कैसे आ जाती है? चिंता की बात तो यह है कि इस तरह के बदलाव किसी एक जगह नहीं बल्कि दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में बार-बार सामने आ रहे हैं।
जो वैज्ञानिक हैं वो ये कहते हैं कि इसके पीछे की वजह जलवायु में आ रहा बदलाव है, जो हमारा हमारा मौसम बदल रहा है, जिसकी वजह से मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदला हुआ है। पूरी दुनिया में इतना अनियमित होता जा रहा है मौसम कि उसका पूर्वानुमान ठीक से लगाया नहीं जा रहा है। भारत में पिछले 10 सालों में मानसून पैटर्न में अनियमित बदलाव आया है और इसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो जलवायु परिवर्तन है, यानी कि Global Warming. पर्यावरण के लिए काम करने वाले थिंक टैंक CEEW के मुताबिक राजस्थान, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र और तमिलनाडु के कुछ हिस्से जो अक्सर सूखे रहते हैं, वहां पर ज्यादा बारिश हो रही है। दो
और साल जी साल 2024 में भी अब तक कोई भी महीना ऐसा नहीं रहा जब तक बढ़ते तापमान ने एक नया कीर्तिमान ना बनाया हो। यही वजह है कि कहीं ज़रूरत से ज़्यादा बारिश पड़ रही है तो कहीं सूखा हो रहा है, कहीं सूखे के बाद अचानक से बाढ़ आ जाती है। भारत में तो ये समस्या इस कदर बड़ी हो चुकी है कि वसंत का जो पूरा मौसम है, जो सीजन है, वो लगभग गायब ही हो चुका है।
तो यही हो रहा है अक्सर। कई बार ऐसा होता है कि जो गर्मी है वो बहुत लंबी खिंचती है, अगर जाड़े का मौसम है तो वो बहुत देर से भी आ रहा है और मौसम का मिजाज जो है वो बिल्कुल बदल रहा है और स्प्रिंग या वसंत जो है वो गायब ही है। आपको दिखाते हैं एक झलक कश्मीर की। अक्सर ये चर्चा हुई इन दिनों कि कश्मीर में जहाँ पे बर्फ़ पड़नी थी और जिस मौसम में पड़नी थी वहाँ बर्फ़ पड़ी ही नहीं। जैसे कि गुलमर्ग में इस साल की जो शुरुआत है उसमें बर्फ़ न गिरने ने सबको हैरान किया, उनकी टूरिज्म पर असर पड़ा। मौसम वैज्ञानिकों ने इसके लिए एल नीनो और जलवायु परिवर्तन को जिम्मेदार बताया है।
एल नीनो प्रशांत महासागर में समुद्र की सतह के तापमान के औसत से अधिक गर्म होने वाली एक वैश्विक मौसमी घटना है जो दुनिया भर में मौसम के पैटर्न को, जलवायु को प्रभावित करती है। भारत में भी ये मानसून की प्रणाली को, मानसून सिस्टम को प्रभावित करती है, जिससे देश के कुछ हिस्सों में बारिश कम हो जाती है और दूसरी जगहों पर बाढ़ आ जाती है। और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए एक खास पैनल इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहा है। आपके सुझावों का भी इंतजार होगा रहेगा। आपके आ, हमारे टेलीविजन स्क्रीन पे नंबर्स हैं, आप तुरंत हमें मैसेज करें, अपने सुझाव भेजें, क्योंकि आज सुझावों का दिन है। शुभम टंडन प्रोग्राम एनालिस्ट हैं यूएनडीपी के, Sugeet Grover programme manager CSC India के, और हरजीत सिंह निदेशक हैं फॉसिल फ्यूल ट्रीटी इनिशिएटिव के। आप सभी लोगों का स्वागत है। आप अगर मैं आपसे शुरू करूं हरजीत, आज कोशिश है कि हम सुझाव दें क्योंकि सामने चुनौती खड़ी है। दस दिन पहले हम नॉर्थ इंडिया के हीट वेव की चर्चा कर रहे थे और कल ही पहली बारिश हुई नॉर्दर्न इंडिया में, और ख़ास तौर से दिल्ली की बात करें तो यहाँ तो पूरा पूरी सिटी ही सबमर्ज हो गई। तो आगे का रास्ता क्या हो अब?
धन्यवाद सिक्ता इस महत्वपूर्ण चर्चा के लिए और मुझे इसमें शामिल करने के लिए। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि हमने देख लिया है पिछले 24 से 36 घंटे में कि हम किसी भी आपदा के लिए तैयार नहीं हैं, चाहे वो हीट वेव हो, चाहे वो ज़्यादा बारिश हो, क्योंकि हमने शहर ऐसे बनाए ही नहीं हैं कि हम इन आपदाओं से जूझ सकें। हमारा ड्रेनेज सिस्टम एक कुछ घंटों की बारिश नहीं झेल सकता है। हमने शहर में ग्रीन स्पेसेस और ब्लू स्पेसेस जो हम बोलते हैं, वाटर बॉडीज को मेंटेन नहीं किया है। और जिस तरह से हमने कंक्रीट का इस्तेमाल करके यहाँ पर हीट आइलैंड क्रिएट किया है, जिसकी वजह से अब रात में भी गर्मी कम नहीं हो रही है। तो सबसे बड़ा सवाल आता है कि ये विकास कैसा है? ये विकास है कि विनाश है? ये परिभाषा जो विकास की है उसको बदलने की जरूरत है। और कोई देखिए रॉकेट साइंस नहीं है, हमको पता है कि हमारा विकास जो है वो प्रकृति के साथ में तालमेल बिठा के रहना चाहिए, जो कि नहीं हुआ है। हमने ग्रीन स्पेसेस को खत्म किया है, हमने आसपास की वाटर बॉडीज को नष्ट किया है, हमने जो पेरी अर्बन एरियाज में जो वेटलैंड होते हैं उनमें कंस्ट्रक्शन किया है, और ड्रेनेज सिस्टम हमारा बहुत ही बुरा है जो कि अभी की बारिश को नहीं झेल पा रहा है। और जैसा कि आपने कहा कि जलवायु परिवर्तन इसमें एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है इनको बढ़ाने के लिए, तो मैं आपके दर्शकों को बता दूं कि अभी हम सिर्फ 1.2 डिग्री सेल्सियस की जो गर्मी है, जो Global Warming है, उसको झेल रहे हैं, अगर हम प्री इंडस्ट्रियल एरा से उसको कंपेयर करें। और हकीकत यह है कि आ, हम 1.5 और 2 डिग्री की तरफ जा रहे हैं जिस तरह का फॉसिल फ्यूल एमिशन हो रहा है। तो उसको ध्यान में रखते हुए हमें ये सोचना होगा कि कैसा विकास हम कर रहे हैं और हमें उस पर जो एक प्रश्न चिन्ह लगा है उस पर बात करने की जरूरत है।
जी,
ये कोई आज और कल का मुद्दा नहीं है, ये बहुत ही लंबे समय तक हमको क्या करना है उस पर बातचीत करने की जरूरत है।
आपने बिल्कुल, और वो वक्त आ गया है। अब ये नहीं हो सकता कि आप सिर्फ हम सी किसी कॉन्फ्रेंसेस में बात करें और उसके बाद खामोश हो जाएं। एक्शन की ज़रूरत है, हर किसी की ज़िंदगी में ये महसूस हो रहा है। शुभम टंडन, हम विकास कर रहे हैं या विनाश की जो बात है, आपको लग रहा है कि ये बहुत इस वक्त गंभीर स्थिति है कि जिस तरह going back to the basics इसकी ज़रूरत आ गई है अब शहरों में हमारे।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली और आई, मुझे लगता है जो बातें आपने अभी कही, दस दिन पहले हम एक हीट वेव के टाइम पे थे, हरजीत जी ने अभी बोला कि हम 1.2 डिग्री प्री इंडस्ट्रियल एरिया पे हैं, एरा की बात करते हैं। अगर हम वो 1.5 डिग्री और 2 डिग्री पे पहुंचते हैं तो ये ट्रांजिशन कितने होंगे that 50 degree Celsius will become the new normal.
जी
उस नॉर्मल को हम कैसे अपने डे टू डे लाइफ में लेके आए वो समझना जरूरी है। और ऐसी बात नहीं है सोल्यूशंस नहीं है, क्योंकि हमने बात करी, हमें सोल्यूशंस के कंटेक्स्ट में बात करनी है।
जी जी।
बहुत बेसिक सोल्यूशंस हैं। हरजीत जी ने बोला नेचर बेस्ड सोल्यूशंस की बात है। Uh, हमने वेटलैंड्स ख़राब कर दिए, पेरी अर्बन स्पेसेस ख़राब हो गई हैं। uh, अगर हम मैनग्रोव्स की बात करें, अगर हम अपने कोस्ट लाइन की बात करें तो मैनग्रोव्स काफ़ी ख़राब हो गए हैं। वहाँ पे भी अब कंस्ट्रक्शन, अब मैनग्रोव व्यू अपार्टमेंट्स बनने लग गए।
जी जी।
जब आप मैनग्रोव व्यू अपार्टमेंट भेजते बनाते हैं और उसको निकालते हैं, एंड सुजीत इसके बारे में और बात करेंगे, Because sustainable habitat का जो कंपोनेंट है, आप सस्टेनेबिलिटी बेच तो रहे हैं लेकिन सस्टेनेबिलिटी अपने जीवन में लेके नहीं आए।
हम्म। जी। तो जो बड़े शहर हैं ना हमारे, हम सस्टेनेबिलिटी की बात करें, हमारे तमाम दर्शक अलग अलग हिस्सों में देख रहे होंगे, इसे समझें क्या, जो जैसे दिल्ली जैसा शहर है, बड़े शहर, मेट्रोज हमारे, कोलकाता, मुंबई, उसमें क्या होना चाहिए था?
जी।
ग्रीन स्पेसेस होने चाहिए थे, वाटर बॉडीज होनी चाहिए थी, उन सब जगहों पर क्या किया हम लोगों ने?
जी। जी। कंस्ट्रक्शन अभी के लिए वो हम we are living in a concrete jungle, अगर मैं ये शब्द का इस्तेमाल कर सकूं तो, और कंक्रीट जंगल के निपटने के बहुत सॉल्यूशंस हैं, ऐसी बात नहीं है हमारे पास सॉल्यूशंस नहीं है, बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं।
सॉल्यूशन शुरू करें पहले।
पर जो
हाँ
हम्म।
मैं यहाँ पर डेविल्स एडवोकेट बनूंगी, आप कह रहे हैं कि कंस्ट्रक्शन निर्माण, लेकिन आ, इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन का एक सर्वे कहता है कि साल 2030 तक देश की जो पिचहत्तर फीसदी आबादी है वो शहरों में रहेगी।
जी। जी, वो शहरों
तो इस पॉपुलेशन को आपको मैनेज भी करना है, उनको घर देना है, उनके काम करने के लिए दफ्तर भी बनाने हैं और पर्यावरण को बचाना है। तो बीच का रास्ता दिखाई दे रहा है इस वक्त, बताइए।
तो इस पे ये भी जुड़ता है ना कि फिर हमारे गांव sustainable नहीं है
बिल्कुल सुगीत,
जी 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 जी।
क्योंकि सारे लोग छोड़ के शहरों में आ रहे हैं। बताएं सुगीता।
सुगीत तो बीच का रास्ता।
देखिए, कंस्ट्रक्शन हो रही है, डेफिनेटली होगी, आपके और मेरे कहने से वो रुकने नहीं वाली। सवाल ये है किस टाइप की कंस्ट्रक्शन होनी चाहिए। क्या हमने कभी ये डिस्कस करा कि हमारे शहर किस लिमिट तक बढ़े और उसके बाद हम लोग दूसरे चीज़ें होती हैं हर एक शहर में, क्या वो हम लाएं? और अगर हमारी कंस्ट्रक्शन हो रही है वो किस हाइट की होनी चाहिए, किस मटेरियल कंस्ट्रक्शन से होनी चाहिए, क्या लॉज होने चाहिए जो गवर्न करें। आपके आपके दिल्ली शहर में लो राइज बिल्डिंग्स भी हैं, मीडियम राइज बिल्डिंग्स भी हैं, पर आपके जो दिल्ली एनसीआर के जो शहर बन रहे हैं वो कम्प्लीटली हाई राइज पे हैं। और सबसे बड़ी बात, काफ़ी सारी वो बिल्डिंग्स कम्प्लीटली ग्लास बेस्ड हैं।
जी जी।
इसका मतलब है उसके अंदर डायरेक्ट हीट आएगी, ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा और उसकी हीट बाहर नहीं आएगी, वो ट्रैप करेगी। सवाल ये है कि कौन से लॉज हमारे गवर्न कर रहे हैं कर रहे हैं पर अभी तक वो ज़्यादा अच्छी तरह इंप्लीमेंट नहीं हुआ है।
तो सुगीत, ये कौन से लॉज गवर्न करें? क्या कोई ऐसा कायदा है बिल्डर्स को दिया जाता है कि आप क्या कंस्ट्रक्शन मटेरियल इस्तेमाल करें, या सिर्फ घर सस्ते बन जाएं इसके लिए हम शीशे, बहुत ख़राब क्वालिटी के शीशे और कांच के घर खड़े कर रहे हैं जो हीट आइलैंड्स हैं, जो बिना एसी के नहीं रह सकते आप?
बिल्कुल।
क्या लॉज हैं?
देखिए, लॉज हैं जैसे एक एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड है जो कमर्शियल बिल्डिंग्स पे अप्लाई होता है, पर वो सारी स्टेट्स ने अभी तक अडॉप्ट नहीं करा। जब वो अडॉप्ट करेंगे तो हर एक बिल्डिंग पे आएंगे। अभी उसमें बहुत वीक, बहुत वीक है जी, हुआ है।
राजधानी दिल्ली में बिल्डिंग्स जो गवर्नमेंट की बनती हैं उनमें क्या ये लॉज अप्लाई होते हैं?
हाँ, in fact I would say government की बिल्डिंग्स थोड़ी सी बेटर बनती हैं, पर जैसे आप बिल्डर्स की बात कर रहे हैं जो मेनली रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स बना रहे होंगे, उन पे ये लॉ, एक लॉ आया है पर अभी तक वो लागू नहीं हुआ है।
हम्म। जी।
मतलब वो एक कोड आया है पर अभी लागू नहीं हुआ है।
उसके तहत क्या-क्या करना चाहिए था जो बिल्डर्स नहीं कर रहे हैं? इस लॉ में क्या है?
देखिए, अगर उस लॉ की बात करूँ और जो कोड की बात करूँ तो वो इनकरेज करेगा कि आपकी जो बिल्डिंग है उसमें वेंटिलेशन बेटर हो, ग्लास थोड़ा सा कम हो, लाइट किस तरीके से अंदर आए, ये सारी चीज़ें।
हम्म।
और जो मटेरियल है वो इस तरीके से नहीं, आपने बहुत सारी बिल्डिंग्स देखी होंगी पतले से कंक्रीट की दीवारें बन रही हैं। क्या आप एक ऐसी बिल्डिंग में रहना चाहेंगे जो पहले हम नौ इंच की दीवार बनाते थे, वो कुछ हद तक हीट को रोक देती थी, हम उससे कई गुना वर्स बिल्डिंग मटेरियल्स यूज़ कर रहे हैं।
जी।
कोई लॉ नहीं है इस चीज़ को यूज़ करने का।
बट आप ये कह रहे हैं कि इस वक्त कानून ऐसा कुछ नहीं है जो इस पर ध्यान दे या बिल्डर्स पर लगाम कसे कि आप जो ज़्यादा जो आप जहाँ जिस सिटी पे ज़्यादा प्रेशर है वहाँ के कंस्ट्रक्शन पर एक तरह से लगाम लग सके। आप कह रहे हैं इस वक्त वो वो इस तरह के सुझाव सरकार की तरफ से या पॉलिसी की तरफ से सामने नहीं आए हैं या हैं इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे?
कोड है, एक कोड दिया गया है जो 2018 में आया था, इको निवास संहिता, उसका एक नया वर्जन भी आने वाला है, पर उसके वो भी वॉलंटरी कोड है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब तक वो आपके देश में लगेगा नहीं, residential buildings take up about majorly एक मेजर कंस्ट्रक्शन रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स की होती है।
जी। एक छोटी सी सवाल मैं इस पर जोड़ना चाहूंगी हरजीत जी से कि अभी हाल में दिल्ली में कम से कम ये चर्चा हुई थी कि रिज के एरिया में पेड़ काट दिए गए, जबकि मना है ये, लेकिन इसके, इसको लेकर एक हंगामा खड़ा हुआ है। तो ये जो पेड़ों के कटने की जो परंपरा शुरू हो गई है बिल्डिंग बनाने के लिए हरजीत जी, इससे हम कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं? और ये तो कानून है, बावजूद इसके आपने, हमने देखा कि सदबरी के इलाके में रिज पर पेड़ कटे और फिर ग्रीन इनिशिएटिव्स के तौर पे वहां पाम ट्रीज लग जाते हैं, तो डाइवर्सिटी भी अफेक्टेड है, ग्रीन कवर भी।
बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप। देखिए, नेचुरल इकोसिस्टम को हटा करके हम प्लांटेशन लगाएं वो किसी भी हद तक सही नहीं है। और आ, हमने ऐसा आ, माहौल खड़ा कर दिया है कि हम environment वर्सेस डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। environment हमारे डेवलपमेंट का कोर पार्ट होना चाहिए, हम उसके साथ कैसे सामंजस्य बनाएं। तो पॉलिसी बनाना बहुत जरूरी है, लेकिन उसका एग्जीक्यूशन उससे भी ज्यादा जरूरी है। अगर हम पॉलिसीज को एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हैं तो हम कोई बदलाव नहीं ला सकते हैं। तो बिल्कुल हमें ऐसे जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं कि हम पेड़ों को हटा करके कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, वो कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए और उसके खिलाफ काफी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
तो आप कह रहे हैं कि पॉलिसी लेवल पर जो प्रतिबद्धता होनी चाहिए sustainable कंस्ट्रक्शन को लेकर, वो अभी ज़मीन पर काम नहीं कर रही है। आप लोगों ने दूसरे देशों के भी एग्जाम्पल्स देखे होंगे, हरजीत, सुगीत और शुभम, आप लोगों तीनों से ही मेरा सवाल है कि दूसरे देशों में ये कैसे काम कर रहा है और हमारे देश में हम क्यों इस आ, मामले में पीछे पिछड़ जाते हैं। हरजीत, आ, आपका जवाब, फिर मैं बाकी दोनों से पूछूं।
बिल्कुल, देखिए ऐसा है कि ये जो कोशिश है अब धीरे-धीरे पूरे विश्व में हो रही है और मैं कहूँगा कि खास तौर से जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हैं उनमें हमने देखा है कि काफ़ी ठोस कदम उठाए गए हैं। परफेक्ट नहीं है वो, लेकिन खास तौर से जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ है, उन्होंने कुछ शहरों के कोर पार्ट में कार का आना बिल्कुल मना कर दिया है। उन्होंने लोकल प्रोडक्शन, फूड प्रोडक्शन की बात करनी शुरू करी है और उन्होंने ये भी कहा है कि जो इंसुलेशन है, जिसकी बात अभी भी हो रही थी कि कैसे हमारे जो बिल्डिंग कोड्स हैं उसमें इंसुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो देखिए, हमको अपनी पूरी जीवन शैली को बदलना होगा और उसके लिए सरकार की तरफ से ठोस कदम उठाना ताकि वैसी वो नीतियां बनाए और साथ-साथ में अवेयरनेस ऐसी हो ताकि लोग उस चीज को अडॉप्ट कर सके। मैं अब जो एक अच्छा उदाहरण है, हम सोल्यूशन की बात कर रहे हैं, तो जैसे इलेक्ट्रिक मोबिलिटी है, वो पब्लिक लेवल पे अभी बहुत अच्छे से शुरू हुई है और उसकी सब्सिडी लोगों तक पहुंच रही है। और मैं बिल्कुल ये बात कहना चाहूंगा कि मेरे पास खुद ही इलेक्ट्रिक कार है तो मुझे पता है कि वो पॉलिसी इंप्लीमेंट हो रही है। दिल्ली में अभी हम जो देख रहे हैं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट इलेक्ट्रिक मोबिलिटी पे जा रहा है, वो एक अच्छा ठोस कदम है, लेकिन ये बहुत ही अभी छोटे कदम है, सही दिशा में है, लेकिन बहुत कुछ करने की जरूरत है
हम्म।
We are in a
जो
और खास तौर से पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे।
hurry, so solutions and जी हरजीत ने जो सुझाए सोल्यूशन, सॉल्यूशंस आप लोगों की तरफ से अभी जो बिल्डर्स या फिर जो लोग इस वक्त घर बनाना चाह रहे हैं, अगर वो चाहते कि पर्यावरण के लिए वो अपनी प्रतिबद्धता दिखाएं तो क्या करें?
हाँ, दूसरी बात ये कि ये तमाम बहुत एक्सपेंसिव हैं। हम पर्यावरण की बात करते लगता है अमीरों की बात कर रहे हैं, बट ये सबको सबसे ज्यादा गरीबों को अफेक्ट कर रही है ना Shubham।
हम्म हम्म How to keep it simple and construct.
It's very simple, like आप आपने घर बनाया, मैं एक सिंपल उदाहरण देता हूँ, मैं दिल्ली का निवासी हूँ, दिल्ली में रहता हूँ, और आप देखिए कंस्ट्रक्शन के टाइम पे क्या होता है, घरों के सामने अगर बिल्डर फ्लोर बन रही है एक, तो घर के सामने वो जो ड्रेनेज एरिया है उसके ऊपर सीमेंट डाल के लोग चले जाते हैं।
हम्म।
सिंपल, अगर आर डब्ल्यू एस मिलके पीपल सेंट्रिक अप्रोच के साथ काम करें, आर डब्ल्यू एस मिलके एटलीस्ट अपने मोहल्ले की ड्रेन एरिया को साफ रखें तो वहां का ड्रेनेज निकलेगा। मेजर इशू हमारे दिल्ली की, as Arjit was also saying, कि दिल्ली की जो ड्रेनेज कैपेसिटी है वो ही बहुत कम है और हम उसका ही सोल्यूशन नहीं निकाल रहे हैं। सिंपल सोल्यूशंस हैं, आप अपने घर में सोलर एनर्जी के ऊपर काम करें, काफ़ी सब्सिडाइज रेट में अवेलेबल है। आप, हम फोर आवर्स की बात करते हैं, reduce, reuse, repair, recycle, I guess almost पंद्रह साल से हम बात ही कर रहे हैं, आगे बात पहुंच नहीं पा रही है।
कर ही रहे हैं।
लेकिन साथ साथ जो बिल्डिंग्स बन रही हैं वो सिर्फ एसी पे रन कर रही हैं ना, चाहे सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, तो उनके लिए गवर्नमेंट को भी इनिशिएटिव्स लेना पड़ेगा, इंसेंटिवाइज करना पड़ेगा।
जी
जी
आपको क्या लगता है सुगीत, लोगों को तो ये अभी सॉल्यूशंस मिले ही नहीं है कि हम किस तरह बिल्डिंग बना सकते हैं, specially middle class, lower middle class, उन्हीं कांच के घरों में रहने के लिए मजबूर हैं।
जी। सो, मजबूर भी है, पर एक चीज़ ये भी है कि बिल्डर्स कुछ रीज़न से बनाते हैं, एक तो उनकी कंस्ट्रक्शन फास्टर हो जाए, but let's not forget लोग भी चाहते हैं कि उनकी बिल्डिंग ग्लास की बने, क्योंकि उनको लोगों को वो अच्छा लगता है, एक ऐसा मटेरियल लगता है अच्छा, सुंदर दिखता है,
ji ji सुंदर दिखता है घर।
जी जी
हाँ हाँ
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
पर वो वेस्टर्न चीज आपने कॉपी कर ली है हिंदुस्तान में।
हाँ।
इनफैक्ट वेस्टर्न वेस्टर्न चीज़ भी कॉपी कर ली है, और और ये भी है कि लोगों को लगता है कि ये हम सिंगापुर आ गए हैं, जबकि
एग्जैक्टली
हम्म <laughs> नहीं।
सिंगापुर के लॉ शायद हमसे कई गुना ज़्यादा बेटर इंटेलिजेंट है।
ग्रीन बिल्डिंग्स हैं वहाँ।
सो, लोगों की परसेप्शन मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा फैक्टर है। दूसरा, आप कह रहे हैं छोटी छोटी सोल्यूशंस है, अगर अगर मैं ये बात करूं कि हमारा नेशनल बिल्डिंग कोड ये बताता है कि अगर आप कंटिन्यूसली एयर कंडीशनड environment में रहेंगे
हम्म।
हम्म
तो आपकी बॉडी एक अलग टेम्परेचर के लिए यूज टू हो जाएगी।
हम्म
इसका मतलब है अगर आप घर जाएंगे आप एक्सपेक्ट करेंगे कि आप आप 24, 25 में नहीं कंफर्टेबल है, जबकि आपकी बॉडी के पास इनफ कैपेबिलिटी होती है अडाप्ट करने के लिए, जो हम लोग नहीं कर रहे।
जी जी। हम्म हम्म।
तो लोगों की अवेयरनेस भी इस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो हम जैसे अपने आप को ट्यून ट्यून करेंगे वैसे ही आ, हमारी टेम्परेचर अडेप्टेबिलिटी भी बदलेगी।
जी, मतलब आप अडिक्ट होते जा रहे हैं अगर आप ज़्यादा एयर कंडीशन में यूज़ कर रहे हैं।
जी। हम्म एसी अब कमरे में घुसे और एसी ऑन ना करें और कोशिश
जी
जी।
करें कि पंखे में बैठें या फिर वेंटिलेटेड
और और
हम्म।
रूम में।
और अगर एसी ऑन कर भी रहे हैं तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर से नीचे मत जाइए, वो
हम्म
तो वो
हो सकता है
हम्म
24 डिग्री जो टेम्परेचर रखने को कहा जाता है एसी का, वो भी क्यों?
25-26 डिग्री हो। हाँ।
What happens?
मैं कहूँगा शायद पर
एमिशंस उस पर एक अलग रेट पे होती हैं जो हीट एमिशंस हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल इसी रीज़न से है। आपको पता होगा काफ़ी बार एसी ऑन करे तो 18 डिग्री पे आता था, तो अब उन्होंने लेवल चेंज करके 24 डिग्री पे कर दिया।
जी हम्म
I would say hospitality sector में शायद वो और
हाँ
ज़रूरत हो
चेंज हुआ जा सकता है।
हाँ, लोगों को ठंड लगती रहती है लेकिन एसी ऑन रहता है बहुत ज़्यादा।
हम ये चर, बिल्कुल हम ये चर्चा जारी रखेंगे। हम अपने दर्शकों से एक सवाल भी पूछ रहे हैं जिस पर आप अपनी राय हमें क्यूआर कोड के जरिए स्कैन कर कर दे सकते हैं और अपना जवाब हमें भेज सकते हैं। सवाल यह है कि क्या गर्मी से, बारिश से लड़ने के लिए बनी मौजूदा व्यवस्था फेल है?
तो आप स्कैन करें ये क्यूआर कोड और अपने जवाब हमें भेजिए। हम आपको बता दें कि हम ये चर्चा क्यों कर रहे हैं। हम सब ने देखा है कि हाल के दिनों में कहीं ज़रूरत से ज़्यादा बारिश हो रही है, कहीं सूखा पड़ रहा है, कहीं सूखे के बाद अचानक बाढ़ आ जाती है और पता नहीं चलता कि बारिश होगी कब और कब गर्मी पड़ेगी। इन सब के बीच सवाल वही है कि बारिश गर्मी से लड़ने के लिए व्यवस्थाएं सही हैं या नहीं।
तो क्यूआर कोड स्कैन करिए और हमें भेजिए अपने जवाब। और गर्मी में पिघलते, बारिश में ढहते शहर, यही है मुद्दा आज के हमारे इस खास टेलीथॉन का। जुड़िए NDTV India के टेलीथॉन से अभी से शाम चार बजे तक लगातार। कभी हीट वेव से बुरा हाल तो कभी बारिश से बेहाल। जाहिर है निर्माण से लेकर तकनीक में कुछ नया करने की जरूरत है। आपकी क्या सलाह है? हमें व्हाट्सएप करें, मैसेज करें nine one nine five six zero six nine nine two four four पर।
तो अब बात करते हैं कि क्या-क्या इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, ग्रीन इनिशिएटिव्स यानी कि पर्यावरण के लिए लोगों ने किस तरह के काम किए हैं। जलवायु परिवर्तन को लेकर हमारे देश में कई पर्यावरणविद लोगों को जागरूक करने में जुटे हुए हैं और बहुत सारे शिक्षाविद हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, जैसे सोनम वांगचुक जो अपने इनोवेशन इनोवेशन के लिए दुनिया भर में जाने जाते हैं। सोनम वांगचुक लद्दाख के पर्यावरण को बचाने के लिए लगातार संघर्ष करते रहे हैं और उनकी ये तस्वीरें सब लोगों ने देखी। लोगों को जागरूक करने के लिए कई मुहिम शुरू कर चुके हैं। मार्च के महीने में उन्होंने एक आमरण अनशन शुरू किया। उनकी मांग लद्दाख में संविधान की छठी अनुसूची लागू करने की और लद्दाख के नाजुक पारिस्थितिकी तंत्र की रक्षा करने की थी। इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं सामाजिक कार्यकर्ता सोनम वांगचुक और साथ-साथ हमारे साथ हैं वाटरमैन ऑफ इंडिया के नाम से मशहूर पर्यावरणविद डॉक्टर राजेंद्र सिंह।
आप दोनों का स्वागत है एनडीटीवी में। सोनम वांगचुक, अगर मैं आपसे शुरू करूं, सोनम जी, आप एक ऐसे इलाके में आज से आते हैं जहां की जो इकोलॉजी है, जो इकोसिस्टम है, बहुत फ्रेजाइल माना जाता है और आपकी लड़ाई भी वहां के कम होते ग्रेजिंग पास्चर्स को लेकर भी है। ऐसे में जो आप अब ये खबरें देख रहे हैं, न्यूज़ में आप अखबारों में पढ़ते होंगे और टीवी न्यूज़ में देखते होंगे कि किस तरह से कभी सिटी सबमर्ज होती है तो कभी हीट वेव से जूझ रही होती है। तो ये हाल लेह लद्दाख का भी है। सोनम जी।
हम कोशिश करेंगे उनसे बात करने की। राजेंद्र सिंह जी जुड़ चुके हैं, वाटरमैन ऑफ इंडिया हैं। जब हीट वेव का प्रकोप था राजेंद्र जी नॉर्दर्न इंडिया में, पानी को लेकर इतनी त्राही त्राही मची हुई थी, हर तरफ ये मांग थी कि पानी, खासतौर से दिल्ली में हमने देखा इतनी मांग है पानी की कि यहाँ पर टैंकर माफिया काम करते हैं। किसकी बड़ी वजह आप क्या मान रहे हैं, घटता वाटर टेबल क्यों नहीं रिचार्ज हो पाता है राजेंद्र जी?
रिचार्ज करना ही नहीं चाहता, केवल बातें करें रिचार्ज करेगी। और जब हम केवल बातें करते हैं तब कोई नहीं है, और बातों में भी बहुत बेईमानी है।
हम्म।
हम केवल सब बोल रहे हैं रिचार्ज करना चाहते हैं, हम green energy, net zero, ये सब सुंदर सुंदर वर्ड हम रोज सुनते हैं, पर कोई है माई का लाल जो धरती पर लोगों के साथ जुड़ के काम कर। भाई पिछले 50 सालों से मैं पानी का काम कर रहा हूं, मैं कहता हूं ना हमारे इलाके में हीट वेव चली, ना हमारे इलाके में कोई हीट वेव चली।
राजेंद्र जी, तकनीकी खराबी की वजह से आपकी आवाज ठीक से नहीं आ रही है, हम कोशिश करेंगे आपसे फिर से जुड़ने की।
आप रिकनेक्ट कर लें अगर एक बार डिस्कनेक्ट करके तो शायद बेहतर होगा।
आवाज क्लियर नहीं है बिल्कुल। जी
आवाज टूट रही है आपकी बार बार, लेकिन सोनम वांगचुक अगर आपको हमारी आवाज आ रही है तो लेह लद्दाख की स्थिति के बारे में बात करें। अब तो ये जो Global Warming और पर्यावरण में बदलाव है उसका असर सब जगह दिख रहा है, बड़ी बड़ी शहरों में, राजधानी में। लेह लद्दाख में इसका असर आप क्या देख रहे हैं?
जी, अभी फ़िलहाल तो उतना नहीं मगर जैसे ही गर्मी बढ़ जाती है तो यहाँ पर ग्लेशियर्स पिघल जाते हैं और बाढ़ें आ जाती हैं, वो भी अ, फ्लैश फ्लड्स जो कि अचानक आती हैं और बहुत से मिट्टी प- पत्थर के साथ और बहुत नुकसान करते हैं। वैसे ही गर्मी भी अ, यहाँ साल ब साल बढ़ता जा रहा है, अब लोग पंखे और कुछ होटलों में तो एसी तक लगाने की बात हो रही।
जी जी
जी।
तो आप लोग क्या कर रहे हैं इसके लिए? वहाँ का इतना फ्रैजाइल इकोसिस्टम है, बहुत नाजुक है, आपने तो इतना आमरण अनशन किया, आपको वहाँ पर किस तरह की फिक्र है इस समय?
जी, जी। जी, हमारे यहाँ के जलवायु परिवर्तन के 2 कारण हैं। जैसे एक तो अ, Global Warming वैश्विक स्तर पे जो हो रहा है अ, प्रदूषण से, एमिशन से। दूसरा यहाँ पर स्थानीय जो अ, ए अनबर्न्ट कार्बन कहते हैं जिसे गाड़ियों से या इंज- इंडस्ट्रीज़ से, अभी तो उतने इंडस्ट्रीज़ हैं नहीं मगर टूरिज़्म के डीज़ल टैक्सीज़ और डीज़ल ट्रक्स जो कि सामान लाते हैं टूरिस्ट के या लोकल्स के, उनसे या फिर लोकल्स के सर्दियों में गर्म करने के लिए जो बुखारी जलाए जाते हैं आग, उसका जो काला धुआँ है वो ग्लेशियर्स पर बैठ जाता है और उससे और पिघलते हैं। तो हम एक तरफ तो समझाना चाहते हैं लोगों को और टूरिस्ट को कि वो ऐसी चीज़ें माँग ना करें जो वो अ, किसी और शहर में करते हों, वहाँ भी बल्कि कम ही करें, ना ही करें। यहाँ आकर वो वही सारे लग्ज़रीज़ 200 लीटर का पानी या फिर बिजली
हम्म।
जी
इतना ऐसे एक संवेदनशील जगह पे मांगे तो जो लोकल पोल्यूशन है ब्लैक कार्बन का, हाल ही के रिसर्चेस में निकला है कि ग्लेशियर्स के लिए वो भी बहुत तबाहकुन है। तो यहाँ पर जो डीजल गाड़ियाँ हैं उनसे बहुत पोल्यूशन प्रदूषण होता है।
जी, आप आप कह रहे हैं कि जो बड़ा टूरिज्म स्पॉट है लेह और लद्दाख, और ऐसे में जो प्रेशर्स है, क्या ये इलाका संभाल पा रहा है? उसको लेकर जो नीतियां हैं सोनम जी, आपको लगता है कारगर साबित हो रही हैं? हम दिल्ली में अंधाधुंध कंस्ट्रक्शन की बात करें, यहाँ के ड्रेनेज सिस्टम की बात कर रहे हैं, पर लेह लद्दाख तो यहाँ से कई कितनी ऊंचाई पर है, वहां पर जो मूलभूत सुविधाएं उनका पहुंचना इतना मुश्किल होता है। ऐसे में टूरिज्म का प्रेशर आ जाए तो क्या ये जगह इस प्रेशर को संभाल पा रहा है?
जी जी।
आगे की राह के लिए आगे के सुझाव आप क्या दे सकते हैं इस वक्त?
बहुत नाजुक है, बहुत नाजुक है। तो टूरिज्म को लद्दाख में उस शर्त पे अनुमति होनी चाहिए कि वो अलग हो और यहाँ के पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए हो। तो होटलों में कितना पानी जरूरत हो या जो यहाँ के जो पर्यटन के स्थल हैं वो ऊंचे दर्रों से, पासेस से जाते हैं, वहीं पे सारे ग्लेशियर्स हैं। और अभी मैं पांगोंग के साइड में हूँ, जो पांगोंग झील है, यहाँ पर दिन में 1000 2000 डीजल गाड़ियां वहां से गुजरती हैं जहां पे हमारे सारे ग्लेशियर्स हैं। तो शायद इन्हें अनिवार्य तौर पर इलेक्ट्रिक करने की जरूरत है, बल्कि इलेक्ट्रिक टैक्सीज ही नहीं, इलेक्ट्रिक बसेस, ताकि पूल्ड हो, हर एक टूरिस्ट अपना एक बड़ा सा इंजन लेके ना जाए, 32-25 लोग के बीच में एक इलेक्ट्रिक इंजन हो, अ, मोटर हो। तो इस तरह से अगर हम करें तो ये पर्यटन और उसके जो आय लोगों को दिखता है वो दीर्घ काल तक चलेगी। नहीं तो ये वही होगा कि मुर्गी को मार के सोने के अंडे हम एक साथ में ले लें, इससे सबका नाश होगा।
जी जी सोनम वांगचुक, एक हमेशा ये क्लैश रहता है, जैसा सिक्ता कुछ देर पहले भी बात कर रही थी कि विकास बनाम ये जो हम सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं, तो बहुत सारी जगह देखा जाता है कि जो स्थानीय लोग हैं वो चाहते भी हैं कि लोग आएँ ताकि कुछ विकास हो, उनको भी फ़ायदा हो, पर इसको बैलेंस कैसे करें? अब आप इंडिया के बाहर जाएँ, स्विट्ज़रलैंड वगैरह में कई जगह हैं जहाँ केबल कार्स का इस्तेमाल है, गाड़ियाँ बिल्कुल बैंड हैं। लेह लद्दाख में ये नहीं हो पा रहा है, ये पॉलिसी के लेवल पे समस्या है, ये कहाँ अड़चन आती है, क्यों नहीं हम इसको ऐसा करते हैं?
जी जी। जी जी जी। जी, सबसे पहले तो जो कुछ अच्छा हो रहा है मैं उसकी प्रशंसा भी करनी चाहूंगा, करना चाहूंगा। लेह में अगर आप आए शहर में तो लेह का जो मेन सेंटर है वहां पर कोई गाड़ियां अनुमति नहीं है, पैदल ही जा सकते हैं।
जी।
ये बहुत अच्छी पहल है, इसको देखकर और शहर भी अपना रहे हैं।
हम्म।
मगर उसके बाद जो अभी कमी है, जो सबसे बड़े पर्यटन स्थल हैं, वो ऊंचे पहाड़ों से जाते हैं, तो वहां पर हमें बहुत जरूरी है कि हम पर्यटक को खुश करने के लिए कुछ भी ना कर दे जिससे कि हमारे आने वाले कल ही बिगड़ जाए, या फिर होटल वालों को या ट्रैवल कंपनीज को खुश करने के लिए। तो इसलिए वहां पर केबल कार फिलहाल नहीं भी हो तो इलेक्ट्रिक हो सकता है, और इलेक्ट्रिक भी वो नहीं जो कोयले के बिजली घरों से आए। लद्दाख खुद सूर्य ऊर्जा का एक तरह का राजधानी है विश्व का, solar capital of the world बना सकते हैं इसे। हर जगह सोलर चार्जिंग पॉइंट्स हो सकते हैं। तो ऐसे इलेक्ट्रिक कार्स और इलेक्ट्रिक बसेस यहाँ पर लगाए जा सकते हैं।
हम्म।
और जगहों पे कहते हैं कि इलेक्ट्रिक हुआ तो क्या हुआ, बिजली तो कोयले से बन रहा है, यहाँ वो नहीं है। तो इलेक्ट्रिक और हाइड्रोजन का यहाँ पर बहुत संभावना है, ऐसा करना चाहिए और सरकार को इसमें सहायता करनी चाहिए। स्थानीय जो टैक्सी ओनर्स हैं उनको जो दाम अगर बढ़े हैं तो थोड़ा सा उन्हें कम करके करें, ताकि भारत अपना जो लक्ष्य है कार्बन न्यूट्रलिटी का, और लद्दाख को तो वैसे भी कार्बन न्यूट्रल घोषित किया, मगर उस पर अमल बहुत कम या ना के बराबर हो रहा है, तो वो करने की जरूरत है। हम हमें वॉक और टॉक जैसे कहते हैं ना, वो करनी चाहिए।
We have to walk the talk. लेकिन आपने एक एक और लड़ाई भी आप लड़ रहे हैं सोनम जी। हम मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि लॉस ऑफ ग्रेजिंग पास्चर्स को लेकर पश्मीना मार्च आप आ, की चर्चा में रही है। तो जो लोग, जो हमारे दर्शक पश्मीना शॉल के शौकीन हैं, उनको हम बता दें कि इस इलाके में जो शेपर्ड्स हैं, जो चरवाहे हैं, जो इस पश्मीना गोट्स को पालते हैं, उनको चारा देने के लिए पास्चर्स नहीं है, घास नहीं मिल रही उन गोट को। क्यों? क्योंकि वहाँ पर इंडस्ट्रियल सेटअप्स हो रहे हैं। तो इसको लेकर भी एक लड़ाई हो रही है। तो अंधाधुंध इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन भी एक वजह है कि जो लोकल एम्प्लॉयमेंट है, और ख़ास तौर से इतना मशहूर पश्मीना शॉल दुनिया भर में मशहूर है, इसकी मांग है, एक्सपोर्ट किया जाता है, उसको लेकर भी वहाँ पर अभी कश्मकश बनी हुई है।
जी।
सोनम जी।
जी जी, मैं असी अभी उसी इलाके में हूँ, बल्कि यहाँ के जो पास्चर्स हैं उसका बड़ा हिस्सा बिजली घरों के लिए, सोलर बिजली घरों के लिए जा रहा है।
हम्म।
अच्छी बात है सोलर है, मगर इतने बड़े हैं ये कि चरवाहों के चरागे जहां पर घास उगता है वो सब चला जाएगा। तो एक तरफ तो हम सरकार से कहते हैं कि ऐसे कोई भी चरागाह आप ना ले जाएं, लोगों से, स्थानीय लोगों से समन्वय से लें। दूसरी तरफ मैं निवेदन या अनुमति आग्रह करना चाहता हूं देश के लोगों से कि आप कम से कम बिजली का उपयोग करें, क्योंकि जब आप इतनी बिजली कुछ यूज और बहुत मिसयूज करते हैं तो सरकार को बिजली घर हैं, अभी आप देख रहे हैं कोयले के और बिजली घर बनाए जाएँगे, ऐसा सरकार का वो सामने आया।
जी।
वैसे ही लद्दाख में कितने ही बिजली के परियोजनाएँ लगेंगे। अगर लोग अपने बिजली के खपत को आधा करेंगे तो हमारे चरागे भी आधे जाएँगे और हमारे कोयले के बिजली घर भी आधे बनेंगे और प्रदूषण भी आधा होगा और तबाही भी आधी होगी।
जी। सही बात।
तो ये आखिर में जाकर लोगों पर, उपभोक्ताओं पर जाता है कि वो कम से कम खर्च करें या व्यर्थ ना गवाएँ।
जी। सही कह रहे हैं आप कि कैसे एक से दूसरी चीज, जी, एक से दूसरी चीज जुड़ी होती है, व्यर्थ इस्तेमाल ना करें, कम से कम अपनी जो यूजेज है उसको आप कम करने की कोशिश करें।
खर्च यूज कीजिए, मिसयूज ना करें।
राजेंद्र जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सोनम वांगचुक, आपका धन्यवाद बहुत बहुत। राजेंद्र सिंह हमारे साथ जुड़े हैं, उम्मीद करते हैं कि आपको अब आवाज़ ठीक आ रही होगी हमारी। आ, हम अभी बात कर रहे थे लेह लद्दाख की, लेकिन जब पानी की बात करें तो आप गर्मी के दिनों में देखा हमने कितनी बड़ी समस्या थी यहाँ पे, टैंकर माफिया और पानी नहीं आ रहा था लोगों के घरों में। आ, ये स्थिति क्यों है और आपसे यही हम लोग लगातार फोकस कर रहे हैं इस शो में कि सॉल्यूशंस क्या हैं। आप क्या सुझाव देंगे शहरों की जो बदहाली है पानी के मामले में, क्या गलत हो रहा है, क्या करें हम?
देखो, आज सारे शहर हमारे गांवों के पानी पर टिके हैं। दिल्ली को देखें तो गंगा और यमुना दोनों का पानी उनके लिए पूर्ति नहीं हो रही है। तो जब देश में दोहरी नागरिकता होती है, शहरी लोगों को सब प्राथमिकताएँ मिल जाती हैं, प्रायोरिटी मिल जाती हैं और गाँव के लोग बेपानी हो जाते हैं। तो फिर जब शहर में पानी नहीं होता तो शहर से लोग फिर गाँव दौड़ते हैं।
जी।
मैं इतना जानता हूँ कि पिछले पचास सालों में मैंने तो समाज के साथ जहाँ भी पानी का काम किया, बिना किसी कॉरपोरेट की मदद के, किसी कॉरपोरेट से पैसा नहीं लिया और बिना किसी सरकारी मदद के हजारों गाँव पानीदार हो गए।
हम्म।
लेकिन वो पानीदार हुए जब जब उन्होंने अपने बारिश के पानी को अपना मानकर सहेजने की कोशिश की। तो जब समाज अपनी चीज किसी को मान के उसको संवारने की, सहेजने की, उसका सदुपयोग करने में लगता है, तब वो समाज पानीदार बनता है।
बिल्कुल।
आज हमारा समाज खुद अपनी ज़िम्मेदारी नहीं समझ रहा है और हमारी सरकारें बहुत मीठे मीठे भाषण झूठ बोलती रहती है कि हम हर घर में पानी
राजेंद्र जी, आज हम, राजेंद्र जी माफ कीजिएगा मैं आपको टोक रही हूँ, लेकिन हम आ, हम आज जो यहाँ पर सब बैठकर इकट्ठा होकर अपने दर्शकों से भी ये सुझाव मांग रहे हैं कि अब आगे कैसे बढ़ा जाए जब हमारे शहर, हमारे गांव देहात बेमौसम बारिश की वजह से डूब जाते हैं।
मैं अब तुम अब, अब तुम जल को बचाने का काम तो कोई कर नहीं रहा है। जल के शोषण का, प्रदूषण का और नदियों और समुद्र पर अतिक्रमण का काम हो रहा है।
तो जो गरीब लोग हैं जिनका पानी है उनको सब बड़े लोग लूट रहे हैं, वो तो पानीदार बन रहे हैं, लेकिन गरीब लोग जिनका अपना पानी जिनको चाहिए वो बेपानी होकर लाचार, बेकार, बीमार होकर उजड़ रहे हैं।
जी।
हम्म।
इसलिए अब वो उजड़ कर गांव से फिर शहर में आते हैं। तो ये जो विकास के नाम पर विनाश है, इस विकास के नाम पर विनाश ने भारत के बहत्तर प्रतिशत भूजल के भंडारों को खाली कर दिया।
जी। हम्म।
जी।
आज धरती का पेट खाली है।
जी।
जब धरती का पेट खाली होता है तो सूरज से गर्मी आती है और सूरज की गर्मी धरती को तपा देती है, धरती को बुखार चढ़ जाता है और
हम्म।
जी जी।
जब धरती को बुखार चढ़ता है तो मौसम का मिजाज बिगड़ जाता है।
हम्म। एक बात, आपने रेन वाटर हार्वेस्टिंग की बात की थी।
तो मौसम के बिगड़े हुए मिजाज में
रेन वाटर हार्वेस्टिंग इसका एक उपाय हो सकता है, शहरों में भी बड़े पैमाने पर अगर किया जाए, ये सरकारों की तरफ से प्रोत्साहन दिया जाए बारिश के पानी के संचय को।
देखो, शहर हो या गांव हो, जब वो बारिश के पानी का रक्षण संरक्षण करेंगे तो जो लोग बेपानी हो गए वो पानीदार बन जाएंगे। मैंने लाखों, बारह लाख लोगों को पिछले पचास सालों में जो बेपानी थे, बेपानी होके उजड़ के शहरों में चले गए थे, वो पानीदार बन के खेती करने लगे।
हम्म।
लेकिन ये जो पानी का प्रदूषण करने वाले हैं, अतिक्रमण करने वाले हैं और पानी को लूटने वाले हैं, वो ज्यादा ताकतवर होते जा रहे हैं और जो पानी को बचाने वाले हैं वो कमजोर हो रहे हैं।
जी।
इसलिए पानी बचाने वालों की ना कोई आवाज है, ना कोई पानी का रक्षण संरक्षण करने की। हाँ, उपाय पूछेंगे, रोज सवाल पूछेंगे कि कैसे होगा, लेकिन करेगा कोई नहीं।
हम्म।
तो जब केवल आप पूछते पूछते रहते हैं और खुद नहीं करते तो फिर ऐसा लगता है कि आप बेईमानी कर रहे हैं, आप झूठ बोल रहे हैं, आप केवल लोगों को धोखा देते हैं। ये काम छोड़िए, केवल सवाल पूछने से पानीदार नहीं बनेगा ये देश।
जी।
देश को पानीदार बनाना है तो फिर पानी का रक्षण संरक्षण
जी राजेंद्र
जी।
और पानी की शुद्धि का काम, शुद्धि का काम समुदाय, राज और समाज दोनों मिलकर कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
हमारे यहाँ जिन लोगों ने अपने ज्ञान से पानी का प्रबंधन का काम किया वो खुद पानीदार हो गए और छोटी बड़ी नदियां जो सूखी थी, मरी थी, वो इस गर्मी में, इस heatwave में भी, चंबल में, धौलपुर करौली में शेरनी नदी, तेवर नदी, नहरों नदी बह रही थी जो पहले सूखी रहती थी।
जी।
और जब ये सूखी रहती थी तब लोग बंदूक लेकर दिल्ली, बंबई, आगरा भरतपुर लूटते थे, जब पानी आ गया तो उन्होंने लूट छोड़ दी और वो लूट छोड़ के खेती का काम करने लगे, खुद पानीदार बन गए।
बिल्कुल। जी।
जरा दिल्ली के शहरवासियों को भी चंबल के लोगों से सीख ले लेनी चाहिए।
सही कहा।
जी, वही हम चाहते हैं कि हमारे जो दर्शक आपको सुन रहे हैं उनको आप क्या सुझाव देंगे, जो दिल्ली के दर्शक हैं, मुंबई के दर्शक हैं या बड़े शहरों के दर्शक हैं जो आपको सुन रहे हैं इस वक्त, उनसे आप क्या कहेंगे, किस तरह से वो पानी की रक्षा करें, उसको इकट्ठा करें ताकि आगे चलकर ऐसी नौबत ना आ जाए कि टैंकर माफिया उन पर हावी हो जाए और पीने पीने को मोहताज हो जाए।
अभी दिल्ली में सबसे सुबह सुबह उठते के साथ जब हम दांत धोते और स्नान करते हैं, हमें निजी जीवन में जल बचाने का काम और जल के उपयोग की दक्षता बढ़ाने का काम अपने जीवन के व्यवहार और सदाचार में लाना होगा, पहला। दूसरा, जो हमारे घर की छतों पर, हमारे खेत में और हमारे जमीन पे पानी बरसता है, उस पानी का रक्षण संरक्षण करने के लिए हमें कुंड बनाने होंगे, हमें ताल बनानी होंगी। दिल्ली में 380 तालाब थे, सब पे कब्जा हो गया। तो मैं अपने सब लोगों से ये कहता हूं कि भाई जहां भी तुम रहते हो, दिल्ली में रहते हो, जहां रहते हो, इन पुराने तालाबों को ठीक करने का काम करो।
जी।
पुराने तालाबों को ठीक करने का काम करोगे तो तुम्हें साइट सिलेक्शन के लिए बहुत साइंस को समझने की जरूरत नहीं होगी।
हम्म।
हम्म।
पुराने लोगों ने साइंस को समझ के, पानी के विज्ञान को समझकर ही साइट सिलेक्शन किए थे, तालाब बनाए थे, जोहड़, बावड़ी, झालरे, झील, ये सब जो पानी के संसाधन थे वो आज गाद से भर गए हैं। उनकी गाद निकालने का काम हमें जिस भी शहर में रहते हैं, जहां भी रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली में वो करना चाहिए।
जी, जी।
और तीसरा, जो हमारी नदियां हैं, उन नदियों में हम गंदा पानी ना मिलने दें।
हम्म।
नदियों को अविरल निर्मल बहाएं, उनमें औद्योगिक प्रदूषित पानी ना मिलने दें, उसमें हम अपने घर का गंदा नाला ना मिलाएं। तुम जानती हो कि हिंदुस्तान में कुंभ होता था, जो जहर है, गंदा पानी है, जहर, उसको कभी भी अमृत में नहीं मिलने देते थे। आजकल अमृत में सारे उद्योग, ऑल इंडस्ट्री शुद्ध पानी में अपना गंदा पानी मिला के उसको भी जहरीला बना देती है।
जी।
तो हमारे देश में जो रिवर और सीवर को सेपरेट रखने का सिद्धांत था, उस सिद्धांत की पालना करनी होगी।
सही।
अच्छे पानी में गंदा पानी ना मिलने दे।
जी, आपने ये बहुत महत्वपूर्ण बात कही है कि जो अमृत है उसमें हम दूषित पानी तो ना मिलाएं, नदियों को अविरल बहने दें। बहुत शुक्रिया आपका राजेंद्र सिंह जी, ये मूल मूल बातें हैं। सबसे बड़ी चुनौती है कि हम अपने नदियों को स्वच्छ कैसे रखें। धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और अब आप सब लोगों के लिए एक सवाल जिस पर आप अपनी राय हमें इस क्यूआर कोड को स्कैन करके दे सकते हैं और अपना जवाब भेज सकते हैं। आपके सुझाव बहुत ज़रूरी हैं। क्या गर्मी बारिश से लड़ने के लिए बनी मौजूदा व्यवस्था फेल है, ये अब सवाल पूछ रहे हैं। आपको बता दें कि वर्तमान में कहीं ज़रूरत से ज़्यादा बारिश हो रही है, कहीं सूखा पड़ रहा है और कहीं सूखे के बाद अचानक बाढ़। पता नहीं चलता कि बारिश कब होगी, गर्मी कब पड़ेगी और इन सब के बीच सवाल वही है कि बारिश गर्मी से लड़ने के लिए व्यवस्थाएं सही हैं या नहीं।
बिल्कुल, और हमारा ये टेलीथॉन NDTV India पर जारी रहेगा। छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद चलेंगे एक ऐसे यूनिवर्सिटी में जो है ग्रीन कैंपस, और ये हकीकत है, आज की हकीकत कि इस तरह के कैंपस भी बनाए जा सकते हैं। तो जानेंगे कि आईआईटी ने कैसे अपने इस कैंपस को ग्रीन बनाया है, sustainable बनाया है। तो एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद हमारा ये टेलीथॉन जारी। तो आप देख रहे हैं एनडीटीवी का टेलीथॉन, गर्मी में पिघलते, बारिश में ढहते शहर। देश में साल दर साल तापमान नई ऊंचाई पर पहुंच रहा है। इसके बावजूद ज्यादातर लोगों का ध्यान इससे निपटने के उपाय ढूंढने पर नहीं, बल्कि सुविधाओं में इजाफे पर ही होता है।
बिल्कुल, हम लोग यही देख रहे हैं कि हमें किस तरह आराम पहुंचे, लेकिन ये नहीं देख रहे कि हमारे शहर किस तरह बर्बाद हो रहे हैं। लगातार बढ़ते तापमान के बावजूद शहरों में कंक्रीट का इस्तेमाल हो रहा है। ध्यान गर्मी कम करने, हवा के प्रवाह को बेहतर बनाने और ग्रीन एरिया बढ़ाने पर होना चाहिए। बड़े शहरों में खास तौर पर जो जलाशय हैं, वाटर बॉडीज हैं और जो ग्रीन एरिया हैं यानी पेड़ पौधे, उसमें कमी आ रही है। इन हालात के बीच आईआईटी धारवाड़ ने सबका ध्यान अपनी तरफ खींचा है। आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं हम आईआईटी धारवाड़ की, जो ग्रीन कैंपस है यानी sustainable, सेल्फ सस्टेन्ड है। आईआईटी धारवाड़ देश की पहली ग्रीन और sustainable आईआईटी है, जिसके अंदर ही कैंपस में 600 एकड़ का प्राकृतिक जंगल है और 5000 से ज्यादा पेड़ होने की वजह से तापमान बाहर के मुकाबले यहां पर कम रहता है।
बिल्कुल, आईआईटी धारवाड़ में रेन वाटर हार्वेस्टिंग के साथ चार तालाब बनाने का काम भी चल रहा है। कैंपस की हर बिल्डिंग में सोलर पैनल लगाया गया है। साथ ही विंड पावर के जरिए बिजली आईआईटी धारवाड़ को मिलती है। गर्मी से बचाव और तापमान कम करने में के लिए टेराकोटा की टाइलें भी बहुत मददगार साबित होती हैं। ये गर्म दिनों में आपके घर को ठंडा रखने में मदद कर सकती हैं। तो यही है अब चर्चा का मुद्दा कि sustainable कंस्ट्रक्शन, sustainable लिविंग के लिए हम अपने घरों में क्या-क्या तब्दीलियां लाएं, अपने घरों में, अपने यूनिवर्सिटीज़ में, अपने स्कूल्स की बिल्डिंग में। अमरनाथ हेगड़े असिस्टेंट प्रोफेसर हैं आईआईटी धारवाड़ के, हमारे साथ जुड़ रहे हैं स्टूडियो में। मोनीश सिरीपुरपू फाउंडर हैं एंड स्टूडियो के, और साथ ही सुगीत ग्रोवर जो प्रोग्राम मैनेजर हैं सीएससी इंडिया के, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आपसे मैं अगर शुरू करूं प्रोफेसर, आप लोगों ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है प्रोफेसर हेगड़े की ग्रीन यूनिवर्सिटी, जाहिर तौर पर आप लोगों ने एक उदाहरण रखा है देश के सामने कि यूनिवर्सिटीज़, स्कूल्स और एकेडमिक जो इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ से क्यों ना शुरुआत हो, वहाँ को sustainable क्यों ना बनाया जाए ताकि एक तरह से समाज भी आप लोगों से सीखे।
यस, फर्स्ट ऑफ ऑल धन्यवाद है। तो हमारा कैंपस जो है आईआईटी धारवाड़ है, ये 500 एकड़ की है और उसके बीच में हमारा 60 एकड़ का हमारा फॉरेस्ट है। हम उसको प्रिजर्व करते हुए अपना कैंपस बनाया। एक्चुअली बेसिकली शुरुआत वहीं से हुआ। हमारा मास्टर प्लान में हमने वो ऐसा प्रोविजन दिया गया कि वो you know बिल्कुल एक ट्री भी हम टच नहीं करेंगे। और हमारा कैंपस जो है पूरा फॉरेस्ट के चारों ओर हमने बनाया है। और हमारा जो एरिया है थोड़ा टेरेन एरिया है यहाँ पे, जो हॉरिजॉन्टल ग्राउंड बहुत कम मिलता है और उसको हम प्रॉपरली यूज करके हम वहाँ जो स्लोप है उसका you know at the bottom हमने पॉन्ड्स बनाए हैं कैंपस में, सच दैट जो भी पानी गिरता है वो सीधा अपना you know pond में जाके ये होता है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग ऐसा आईआईटी है, हम you know ऐसा टेक्नोलॉजी हम अडॉप्ट करेंगे सच that you know बाकी लोग भी उससे सीखे और उसका प्रयोजन करें।
जी प्रोफेसर हेगड़े, आपसे एक सवाल के जब बाकी जगह वहाँ इस इलाके में तापमान रहता है बहुत हाई, आपके यहाँ कितना रहता है तापमान? जैसे आजकल के दिनों में जब 40-45 टेम्परेचर हो रहा था सब जगह पे, तो आपके कैंपस में क्या हाल था?
हमारे कैंपस में देखिए पूरा साल में यहाँ का टेम्परेचर वेरी होता है 20 डिग्री से 36 डिग्री तक।
ओ।
सो मैक्सिमम टेम्परेचर जाता है 36 डिग्री इन पीक समर।
हम्म।
तो ये हमारा because of we have a forest in the campus और धारवाड़ एक जियोग्राफिकली आप देखा जाए ये काफी हाइट पे आती है, समुद्र किनारे से कम से कम 750 मीटर ऊपर है, वो भी एक हमारा प्रयोजन होता है।
जी। हम्म।
और because of the forest and the sustainable features हम लोग जो अडॉप्ट किया है उससे हमारा टेम्परेचर हमेशा
जी।
और, और बिल्डिंग की क्या टेक्निक है यहाँ पर जिसके लिए आपको एसीज की ज़रूरत कम पड़ती है?
कंट्रोल में रहता है।
आपने फॉरेस्ट कवर और जलाशय की बात तो की, पर कुछ बिल्डिंग टेक्निक्स?
yeah. तो यस, तो बिल्डिंग टेक्निक्स ऐसा है कि हम लोग अपना बिल्डिंग का ओरिएंटेशन ऐसा सिलेक्ट किया है जो वहाँ वेंटिलेशन सबसे अच्छा हो, और अपना विंडो साइज और विंडो का डायरेक्शन हमने ऐसा चुना है कि हमेशा एयर सर्कुलेशन बिल्डिंग के अंदर होता रहता है।
जी।
और हमने बाकी सब कुछ ये किया है कि हमारा हर जगह सनलाइट ज़्यादा आता है, such that will not use the bulb जो यूज कम करते हैं, एसी कम यूज होता है, उसके सभी कारण से हमारा जो बिल्डिंग है उसमें टेम्परेचर हमेशा कंट्रोल रहता है। और हमने पेंटिंग जो यूज किया है वो रिफ्लेक्टिव पेंटिंग है, वो लाइट कलर का पेंटिंग है यहाँ पे, उसके कारण भी हमारा टेम्परेचर हमेशा कम रहता है, जो रेस आता है वो रिफ्लेक्ट हो जाता है यहाँ से।
जी। जी मोनीश, आप आईआईटी की इन कोशिशों को देख रहे हैं और जीता जागता ये सबूत है कि अगर कोशिश की जाए तो sustainable बिल्डिंग्स बनाई जा सकती हैं। ऐसे में आप भी एक इनोवेटर हैं, आ, कोशिश आपकी ये रहती है कि आ, आ, घरों में आप कोनिक, कोनिकल टाइल्स बनाते हैं, टेराकोटा टाइल, जिससे वेंटिलेशन हो और एसी और फैंस की ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े। तो क्या आ, कैसे काम करता है जो आपने इनोवेट किया है ये घरों में अगर ये लगाया जाए ये टाइल तो?
देखिए, अगर ट्रेडिशनली देखा जाए तो जितना भी मटके होते हैं उसके अंदर जो पानी है नेचुरली ठंडा रहता है।
हम्म।
ये एक सिंपल इवेपोरेटिव कूलिंग प्रोसेस है जिस वजह से हम पानी को ठंडा रख सकते हैं। सिमिलरली अगर बिल्डिंग्स को अगर अगर उस चीज़ को बिल्डिंग्स के रूप में अगर बात करें, बिल्डिंग का जो एनवेलप होता है उसमें एनवेलप के हिसाब से जो अंदर का हीट गेन है वो कंट्रोल होता है।
हम्म,
अगर अभी हम क्या करते हैं कि आ, पहले हमने बिल्डिंग बना दिया, फिर हम कोशिश करते हैं कि ग्लास का जिस तरीके से बना के अंदर का स्पेस को कैसे कूल करें।
हम्म, हम्म,
अगर बिल्डिंग के एनवेलप को जो बाहर का जो वॉल्स हैं वो इस तरीके से डिज़ाइन हो कि आपका जो रेडिएशन सन के हिसाब से जो रेडिएशन आ रहा है अगर वहीं पे कट ऑफ हो जाए तो क्या होता है बिल्डिंग के अंदर जो हीट गेन नेचुरली वो कम हो जाएगा।
हम्म,
उससे जो जो टेम्परेचर को हम कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म,
तो उससे दो चीज़ें हो सकती है, एक तो आपका जो एयर कंडीशनिंग लोड है, बिकॉज आपका जो टेम्परेचर अगर बिल्डिंग के थ्रू अगर हम कंट्रोल कर सकते हैं तो एट टू टेन डिग्रीज, तो आपका जो अंदर कूलिंग कैपेसिटी ऑटोमेटिकली वो कम हो जाएगा।
हम्म, हम्म।
और बिल्डिंग के एनवेलप खुद अगर हम कूलिंग करें, जिस तरीके से हम टेराकोटा टाइल्स यूज़ करके नेचुरल वेंटिलेशन को कंबाइन कर रहे हैं, तो आपको कूलिंग भी उससे प्रोवाइड हो सकता है और ऑलमोस्ट हम एयर कंडीशनर को एलिमिनेट कर सकते हैं।
पर ये आम घरों के कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल हो सकता है, डिमांड है इसकी, आप इनोवेट तो आपने कर दिया है, लेकिन नीश मार्केट है क्या ये?
उसका उसकी प्राइसिंग भी, क्योंकि क्या ये कॉमन लोगों को पता है या अगर वो करें तो उनको जो ऑर्डिनरी घर बनाते हैं उससे कितना ज़्यादा महंगा पड़ेगा ये भी?
हम्म,
देखिए, जिस तरीके से हम बिल्डिंग एनवेलप्स बनाते हैं उससे इसका अबाउट टेन टू फिफ्टीन परसेंट उससे ज़्यादा कॉस्ट में फ़र्क नहीं पड़ेगा।
हम्म।
हम्म,
और उससे कि लेकिन आप एयर कंडीशनिंग को एलिमिनेट कर सकते हैं, कॉस्ट में इतना वेरिएशन है नहीं। एंड uh, दूसरी बात ये कि लाइफ लॉन्ग के लिए आपको एयर कंडीशनर पे मतलब डिपेंड होने
डिपेंड नहीं होना पड़ेगा।
तो ये किस स्टेज पे आता है?
के ऑपरेशन कॉस्ट में
जब दीवार बन रही होती है, जब आप घर बना रहे होते हैं, उसी स्टेज पे ये कूलिंग इनकॉर्पोरेट करनी है।
उस स्टेज पे अगर करेंगे तो ईजी रहेगा कि हमें कोई भी नेचुरल सिस्टम्स या इस तरीके की टेक्निक्स है जो पैसिव डिज़ाइन हम कहते हैं उसको इनकॉर्पोरेट करना जब घर बनता है तो उसमें ईजी रहता है।
तो मोनीश, ये कितना पॉपुलर हो पाया आपका इनोवेशन अभी? एक दिल्ली शहर की बात करें तो कितने लोग जानते हैं और कितने लोग इस्तेमाल इसको कर पा रहे हैं?
एक्चुअली अभी जिस तरीके से हमें रिस्पॉन्स मिला है, it's far better than what we expected. इतना हमने
जी सुगीत, आप इन दोनों एग्जाम्पल्स को आप देख रहे हैं, एसीज एक तरह से कल्प्रिट हैं शहरी इलाके में ज़्यादा और ज़्यादा गर्मी बढ़ाने के लिए, तो ऐसे में इस तरह की जो ऑप्शंस हैं, चाहे वो आईआईटी धारवाड़ की बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन को लेकर हो या फिर मोनीश की टाइल्स हो, ये वो ऑप्शंस हैं जो सामने आने चाहिए, ज़्यादा प्रमोट होने चाहिए और ना सिर्फ इंडिविजुअल्स करें बल्कि सरकार भी करे।
जी, सो आई थिंक ये दोनों एग्जाम्पल्स बिल्कुल सही हैं उस पूरी स्टोरी को क्लियर करने के लिए।
हम्म, हम्म,
आपकी बिल्डिंग जो जिस तरीके से डिज़ाइन हो रही है वो सही होनी चाहिए, मतलब ओरिएंटेशन आपकी सही होनी चाहिए जिस तरीके से आप सन को रिएक्ट करें, जिसे पैसिव डिज़ाइन प्रिंसिपल्स कह रहे हैं। आपका मटेरियल सही होना चाहिए, क्योंकि आपको जो कंफर्ट फील होता है वो सिर्फ एयर टेम्परेचर नहीं होता, रेडिएशन फ्रॉम द मटेरियल्स भी होता है। ये ज़्यादा लोगों को पता नहीं होता कि आप जो फील करते हैं वो दोनों का कॉम्बिनेशन है। और
तो सुगीत, वो मटेरियल जैसे कंक्रीट की जगह क्या इस्तेमाल करें लोग?
देखिए, मैं मटेरियल्स के नाम नहीं लूँगा, पर बेसिकली गवर्नमेंट को डिफाइन करने की ज़रूरत है कि हम अपनी जो भी हाउसिंग बनाएं उसमें एक मिनिमम इंसुलेशन वैल्यू हो।
हम्म।
हम्म।
अगर ये इंसुलेशन वैल्यू, हाँ जी,
दीवारें मोटी हों, दीवारें मोटी हों, दीवारें भी बहुत पतली बन रही हैं, कांच की बन रही हैं।
हाँ, वो, वो तो एक पॉसिबिलिटी है, पर अगर कोई फ्यूचर में मटेरियल नया आ जाता है जो इतने पतली दीवार में भी सेम इंसुलेशन वैल्यू देता है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म।
तो बात यह है कि आप जो मटेरियल यूज़ करें वो इस इंसुलेशन का इतनी इंसुलेशन दे कि आपकी हीट बाहर से अंदर ना आ पाए।
तो जी।
और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है, हमने काफ़ी और स्टडी करी ऑल्टरनेटिव कूलिंग टेक्नोलॉजीज पे भी, जैसे ये बात कर रहे हैं, तो हर एक अलग क्लाइमेटिक जोन में एक अलग कूलिंग टेक्नोलॉजी की पॉसिबिलिटी है, पर अभी हम अंधाधुन एक, एक ही
जी। हम्म।
एक ही सिस्टम को फॉलो।
रेफ्रिजरेंट बेस्ड एयर कंडीशनिंग लगा रहे हैं।
जी प्रोफेसर आप, अ, हेगड़े, अगर आ, ये चर्चा आप सुन पा रहे हैं, जो मोनीश से हमने सवाल पूछा कि आप, आप लोगों ने ग्रीन यूनिवर्सिटी बनाई, आईआईटी, अ, के इनोवेशंस के ज़रिए ये पूरा आप लोगों ने एस्टैब्लिश किया है, लेकिन क्या इस तरह के बिल्डिंग बनाना, अ, कॉस्ट इफेक्टिव होता है?
हम्म।
क्योंकि सबसे पहले सबके जहन में यही, दिमाग में यही आता है कि अगर हम इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो हमारा तो कॉस्ट बढ़ने वाला है। तो आप किस तरह से आश्वस्त कर पाएंगे कि इस आग-, इस तरह से हम आगे बढ़े तो पैसा भी ज़्यादा नहीं लगेगा और एक, अ, आगे के लिए, हमारे फ्यूचर के लिए भी ये सेफ होगा?
बिल्कुल, इसमें कॉस्ट का कोई एस्केलेशन नहीं होता है। इसका प्लानिंग का जरूरत है बिफोर स्टार्टिंग द प्रोजेक्ट। हम लोग प्रॉपर तरीके से प्लान किया जाए, जो मटेरियल हमें खरीदना ही है कि कौन सा मटेरियल यूज करना है, जो नियर बाई अवेलेबल हो, जो नेटिव मटेरियल हो, जो sustainable हो, उसको यूज करना चाहिए। और अपना जो एरिया है उसका जो टेरेन को हम समझना बहुत जरूरी है, सो that हम जो naturally available material in the near by areas उसको यूज करेंगे तो कॉस्ट की कोई एस्केलेशन नहीं होता है प्रोजेक्ट में। जैसा आईआईटी धारवाड़ में काफी कंस्ट्रक्शन जो हुआ है, ये नेचुरली जो जितना कॉस्ट होता है उसी में हम लोग पूरा ये करके दिखाया है।
जी, अब पूरी दुनिया में एसी से जो एमिशन है उसमें बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस के बढ़ने में शायद चार प्रतिशत है एसी का कंट्रीब्यूशन। एविएशन इंडस्ट्री से बहुत ज़्यादा गैस निकलती है। ये सब जो तमाम वार्मिंग हो रही है, आपने जो बात की है ऑल्टरनेटिव कूलिंग की, आप बता रहे थे कि और भी मटेरियल इस्तेमाल किया जा सकता है एज ऑल्टरनेटिव कूलिंग। जो हम अभी एसी कर रहे हैं वही एक नहीं है, तो कुछ आप सजेस्ट करेंगे कि किस तरह की material on a public policy level क्या किया जा सकता है?
सो, मैं एक एग्जांपल के तौर पे जैसे ये कर रहे हैं, वहाँ पे एक एवापोरेटिव कूलिंग का काम कर रहा है। सो, आपके हॉट एंड ड्राई वेदर में एक एवापोरेटिव कूलिंग बहुत अच्छा काम करता है। ऐसे और भी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने एवापोरेटिव कूलिंग से ठंडी किया है बिल्डिंग। बट अब और भी टेक्नोलॉजीज़ हैं जिसमें आप किसी और तरीके से भी कूलिंग कर सकते हैं। एक जियोथर्मल एनर्जी एक टेक्नोलॉजी है कि आप earth को हीट सिंक बनाएं। बट ऑफ कोर्स बेसिक चीज़ यही रहेगी कि आप पैसिव डिज़ाइन प्रिंसिपल्स को जितना एनहांस कर सकें उतना आपको कूलिंग की।
हम्म। पैसिव डिजाइन प्रिंसिपल यानी?
पैसिव डिज़ाइन प्रिंसिपल का ये मतलब हुआ कि आपके लोकल कंडीशन में सन किस तरीके से बिहेव कर रहा है, तो किस एंगल पे आ रहा है, तो हीट कट डाउन आप कैसे करेंगे, किस मटेरियल को लगाएंगे।
तो ये बिल्डर्स को करना पड़ेगा क्योंकि शहरों में ज़्यादातर लोग तो बिल्डर्स के बनाए हुए घरों में रह रहे हैं, उनके पास चॉइस नहीं हो रहा है।
बिल्डर्स को, आर्किटेक्ट्स को, ऑल बिल्ड प्रोफेशनल्स को, प्लानर्स को कि किस तरीके से प्लॉट कट रहे हैं, किस डायरेक्शन में कट रहे हैं।
On a policy level.
Monish, जो आज जो, जो लोग आपकी टाइल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो जहाँ जो घर बने हैं, उसमें आप कह सकते हैं कि वहाँ पर एसी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं हो रहा है या फैंस का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं हो रहा है?
On a policy.
फैंस बहुत यूज़फुल है। एसी से कंपेयर करें तो उसमें पाँच परसेंट एनर्जी यूज़ होता है, तो definitely fans are a very good alternative instead of ACs. अगर हम पॉलिसी की भी बात करें, ट्रेडिशनल पैसिव हाउसेस अगर बहुत सिंपल तरीके से देखें तो पहले केरला में अलग तरीके से घर बनते थे, राजस्थान में अलग तरीके का, एंड वैसे कोलकाता अगर जाते तो वहाँ का लोकल आर्किटेक्चर हमें देखने को मिलता था।
हम्म। जी, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब सब जगह एक ही तरह के घर बन रहे हैं।
अब क्या हो रहा है, ये climate रेस्पॉन्सिव आर्किटेक्चर या बिल्डिंग अगर हम कहते हैं तो अगर हम लोकल climate के हिसाब से अगर बिल्डिंग बनाए, कहीं पे भी हो, लोकल climate के हिसाब से नेचुरली हम एयर कंडीशनिंग का लोड को 60 टू 70 परसेंट तक बहुत ईजिली कन्वर्ट हम कम कर सकते हैं।
पर लिमिटेड स्पेस में मोनीश कैसे बने वो? जो हम आप केरला की बात करें, राजस्थान राजस्थान की बात करें, स्पेस, लिमिटेड स्पेस में
नहीं, आप स्केल स्केल से कोई स्केल से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ प्लानिंग स्पेस में भी जितना भी स्पेस हम उसमें लोकल हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है।
उसमें पॉसिबल है आप कह रहे हैं।
इसमें क्या होता है कि लोकल climate अगर हम बात करें उस हिसाब से, जैसे हम अगर जो कपड़े की बात करते हैं, अगर मैं केरला में अगर मैं जाता हूँ तो वहाँ पर बहुत एरी या फिर वहाँ पर गर्मी ज़्यादा है तो उस तरीके से, अगर वही मैं लद्दाख में अगर जाता हूँ तो वहाँ पर वुलन क्लोथ्स की पहनते हैं। बिल्डिंग्स बनाना भी उतना ही वैसे सेम लॉजिक है, आप कहाँ बना रहे और उस तरीके से हम अपना जो बिल्डिंग एनवेलप को वैसे डिज़ाइन वो सेलेक्ट करना चाहिए।
आप कहाँ बना रहे हैं, किस इलाके बना रहे हैं? जी।
तो वही जब हम कह रहे थे कि वो तो पॉलिसी लेवल पर ही होगा कि ज़मीनें कहाँ कट रही हैं, बिल्डर्स को ज़मीन कहाँ मिली है बनाने के लिए।
सो पॉलिसी लेवल पे आज की तारीख में क्या होता है कि पॉलिसी दो चीज़ों पे अभी फोकस कर रहा है। हमें इस करंट चैलेंजेस के हिसाब से एक और बात हमें देखना चाहिए। पॉलिसी लेवल पे अगर जो भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट, अभी मिलियन अफोर्डेबल हाउसिंग का अभी ज़रूरत है, the numbers are like really, वो जो घर बन रहा है
हम्म। तो वो जो घर बन रहे हैं उनमें इस्तेमाल हो
हम्म।
अभी क्या होता है कि जब भी कोई टेंडर फ्लोट होता है
सकती है चीज़ें।
जी।
पॉलिसी लेवल पे, हम ये देखते हैं कि उसमें सबसे कम कॉस्ट में कैसे बनाए, which
hmm.
हम्म।
is very important. But contractors का ये भी हमें देखना चाहिए कि क्या वो जो बन रहा है लोकल climate और लोकल मटेरियल्स के अनुसार वो बन रहा है या नहीं बन रहा है, उस चीज़ पे भी फोकस करना और इसका कार्बन फुटप्रिंट को देखना भी बहुत ज़रूरत है।
हम्म।
अल्टीमेटली कार्बन आज आज के समय में कार्बन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
जी।
तो एंड सेकेंड थिंग इम्प्लीमेंटेशन।
हम्म।
अभी इंडिया में पॉलिसी की अगर बात करें तो lot of organisations, I cap भी था, Indian India cooling action plan, exactly, तो इम्प्लीमेंटेशन में दिक्कत हो रहा है।
But who is watching the implementation?
तो जितना भी डिज़ाइन कम्युनिटी है, आर्किटेक्चर प्रोफेशनल्स हैं, अभी अभी तक का जो भी जितना भी फोकस है सिर्फ प्लानिंग और परमिशन तक का रहता है, नॉट ऑन क्या वो चीज़ जो प्लान किया है हुई कि नहीं हुई।
Hmm. Implement हुई कि नहीं हुई?
जी।
तो third party checks and making sure कि जितना भी गाइडलाइंस के हिसाब से बिल्डिंग बना के नहीं, वो चेक करने के लिए एक क्लोजर होना चाहिए जो कि अभी नहीं है।
जी। तो बहुत अच्छी बात मोनीश आपने की कि अगर आप मौसम के हिसाब से या फिर आप जिस इलाके में रहते हैं उस हिसाब से अगर आप कपड़े पहनते हैं, अगर केरला में रहते हैं तो उसके मौसम के हिसाब से आप कपड़े पहनते हैं और लद्दाख में तो उसी के हिसाब से, तो उसी तरह से इन इलाकों में घर भी बनने चाहिए, उसमें फेरबदल ना हो। एक तरह से चाहे दिल्ली के घर केरला में ना बने और दिल्ली जैसे घर लेह लद्दाख में भी नहीं बन सकते, क्योंकि दोनों ही जगहों में मौसम अलग-अलग होता है। तो यही है हमारे आज इस टेलीथॉन का मकसद कि हम सुझाव आप तक लाएं ताकि कोशिश रहे कि हमारे भविष्य sustainable हो, सुरक्षित हो। तो आपके लिए एक सवाल भी है जिस पर आप अपनी राय हमें क्यूआर कोड के जरिए स्कैन कर कर दे सकते हैं और अपने जवाब हमें भेज सकते हैं। आप देख रहे हैं एनडीटीवी का टेलीथॉन, जो हमारी कोशिश है आप तक सुझाव पहुंचाने की। जब हमारे शहर गर्मी से पिघल रहे हैं या भारी बारिश से ढहने लगते हैं, तो ऐसे में आगे का रास्ता क्या हो, आप क्या सोचते हैं, आपके सुझाव क्या हैं? यहाँ स्टूडियो में मौजूद हमारे पैनलिस्ट तो सुझाव दे ही रहे हैं, एक तरह से आपके सामने रख रहे हैं आगे का रास्ता, एक रोड मैप, लेकिन आप भी जुड़िए हमारी इस मुहिम से।
आप ज़रूर अपने सुझाव भेजिए हमें। और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में एक और ख़ास शख्सियत मौजूद है। हम आपको एक ऐसी शख्सियत से रूबरू कराने जा रहे हैं जिन्होंने सिर्फ 11 साल की उम्र से पौधरोपण का पर करके पर्यावरण संरक्षण की शुरुआत कर दी थी और जो पीपल बाबा के नाम से मशहूर हैं। बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में। अब तक वो करोड़ों पेड़ लगा चुके हैं। एक इंडिविजुअल के तौर पे लगातार वो इस मुहिम में जुड़े हुए हैं। स्वामी प्रेम परिवर्तन यानी कि पीपल बाबा जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ने के लिए। हम तमाम सोल्यूशंस की बात कर रहे हैं, जो असर हमको दिख रहा है बदलाव का, जिस तरह की गर्मी रिकॉर्ड तोड़ जो हम पहले सिर्फ किताबों में पढ़ते थे कि कहीं 50 डिग्री पारा होता है, अब दिखता है। आपने तो बहुत छोटी उम्र से ये काम शुरू कर दिया था, अब कि इसका इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा है ये इस वक्त नज़र आ रहा है। तो आप सलाह क्या देंगे लोगों की? हमारे शहरों में जो पेड़ हैं वो कट रहे हैं, किस हद तक बचा सकते हैं ये पेड़ हमें इस बढ़ते हुए तापमान से?
जी, जब हम 10 साल के थे तो एक बड़ी प्यारी बात नानी कहा करती थी कि जब तुम्हें गर्मी लगे तो पेड़ की छाया में चले जाओ, तरुवर की छाया में जाके खड़े हो जाओ। जब विकास शुरू हुआ, सड़कें चौड़ी होनी शुरू हुई, तो पुराने पुराने पेड़ कटने शुरू हुए। तो यही चीज़ लेकर हमारी नानी हमें हमेशा कहा करती थी कि बेटे पेड़ों की संख्या को बढ़ाओ।
हम्म।
टेम्परेचर कंट्रोलर जो पूरी दुनिया का है, जो थर्मोस्टेट है, वो वृक्ष है। वो उसको वृक्ष की चेतना बोलती थी, वो उसको वनस्पति चेतना बोलती थी। अब एक बहुत बेसिक साइंस जो हम लोग बहुत सारी कॉन्वर्जेशंस करते हैं, बायोफ्यूल्स के करते हैं, कॉन्क्लेव्स होते हैं, बड़े बड़े कॉप 28, कॉप 26 होते हैं।
जी।
जो एक बहुत बेसिक चीज़ हम नहीं समझ रहे वो ये है कि गर्मी को ठंडा कौन करेगा।
हम्म।
आप जितनी मर्जी गैस ऊपर नीचे कर लीजिए, जितने मर्जी, देखिए सरकारें, पॉलिसी, एक्टिविज्म, प्रोटेस्ट, पिटिशन, ये बहुत लंबी बातें।
हम्म।
इमीडिएट बात कीजिए, जो आप कर सकते हैं मैं कर सकता हूँ, जो आपके सुनने वाले आम इंसान कर सकता है, वो क्या है?
जी जी बताइए।
वो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक एक हमको क्लास में पढ़ाया करते थे, कहते क्लोरोफिल इज गॉड.
हम्म।
क्लोरोफिल के कारण फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस के कारण ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के कारण आप और मैं आज बैठ के बात कर रहे हैं, ठीक।
बैठे हैं, बिल्कुल।
तो हमने वनस्पति चेतना जो 400 करोड़ साल से पूरे पृथ्वी को चला रही है उसको तो दरकिनार कर दिया, और अपनी ह्यूमन एक्टिविटी, हम अपना जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ खेलम खेल कर रहे हैं पिछले 10 साल से, उसको हम आगे ले आए।
जी।
अब उसी का नतीजा है कि हम मनुष्य अपना बहुत दिमाग चलाता है, वो अपनी बिल्डिंग, सीमेंट, कंक्रीट, ये सब चीज़ों में। तो अब आपने पूछा सोल्यूशन क्या है। सोल्यूशन हमेशा द पावर ऑफ वन में है, सिटीजन में है।
हम्म।
जब तक आप वो जो लास्ट मैन स्टैंडिंग है, जब तक उसको नहीं पता चलेगा, एक डीपर अंडरस्टैंडिंग बायोडाइवर्सिटी की नहीं होगी।
पर ये बताइए कि आपने अपनी नानी की बात सुनी, आपने पेड़ लगाना शुरू किया और आज तक आप कर रहे हैं।
जी। जी।
आपने, जो हमारे दर्शक आपको सुन रहे हैं उनको बताइए कि किस तरह का बदलाव आपने जब आपने देखा अपने इस इनिशिएटिव से अपने आसपास जब आपने पेड़ लगाने शुरू किए।
सबसे बड़ा तो ये था कि छाया वापस आई।
हम्म।
जहाँ जहाँ जैसे गांव वाले हमें लोग बुलाना शुरू किए, पंचायतों में हमें लोगों ने बुलाया, किसी ने कहा बेटा हमारा कुआं सूख गया उसके आसपास छाया कर दो, किसी ने कहा कि तालाब सूख गया उसके आसपास छाया कर दो। जहाँ भी वनस्पति होगी, जहाँ भी वेजिटेशन होगी, आज हम बड़ी बड़ी बातें करते हैं गंगा जी की क्लीनिंग की, यमुना जी की क्लीनिंग की, या कोई भी नदी की क्लीनिंग, अगर उसकी रिवरीन, उसका जो आप वेजिटेशन वापस नहीं देंगे, देखिए सब कुछ आके हरियाली, जहाँ हरियाली वहाँ खुशहाली। लोगों को ये चीज़ बहुत सरकारों को भी समझना पड़ेगा, जब तक आपका ग्रीन कवर वापस नहीं है, जब तक आप पॉपुलेशन के प्रोपोर्शन में कीजिए ना। हम अभी कहते हैं कि देखिए दिल्ली बहुत बढ़िया है, चंडीगढ़ जैसे 20% प्लस हमारा ग्रीन कवर है, दिल्ली में भी अच्छा कवर है, लेकिन आप पॉपुलेशन के ऊपर भी देखिए, बहुत सारी सीख आपको भूटान से लेनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
भूटान ने कॉन्स्टिट्यूशन में 60% लिखा, दे अचीव 72%।
जी। 72।
मुझे अभी दो हफ्ते पहले पता चला उन्होंने फिर कॉन्स्टिट्यूशन को अपग्रेड कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम 80% करेंगे, क्योंकि उनको एक बात समझ आ गई, वनस्पति है, ग्रीनरी है, हरियाली है, ग्रीन कैनोपी है, हरी छतरी आपके पास है, सब कुछ ठीक है।
हम्म।
जी।
आप एक पॉइंट पे एक फोकस होके एक चीज के ऊपर ज्यादा काम करें।
तो एक शख्स जो है या एक दर्शक जो है इस वक्त वो कितने पेड़ लगाए?
हाँ, नहीं, मैं ये नहीं कहता हूँ पेड़ पेड़ लगाने से ऐसा नहीं है। अगर आपके पास बैल्कनी है, आप surround yourself with plants, आप जितना जितना क्लोरोफिल क्रिएट कर सकते हैं, जितना आप, पत्ता ही परमात्मा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए अल्टीमेटली जितने आप,
तो आपसे एक और पूछ लें कि सबसे ज़्यादा क्लोरोफिल या ऑक्सीजन कौन सा पौधा देता है? आपका नाम पीपल बाबा है और पीपल के बारे में कहा जाता है पीपल और नीम वो सबसे ज़्यादा अब्जॉर्प्शन करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का।
जी जी जी, पीपल और नीम का होता है।
जी।
देखिए ये फिर एक टेक्निकल में जाने की ज़रूरत वो नहीं है।
हाँ।
ऐसे तो बड़ हैं, पिलखन है, गूलर है, आपका मोरस एल्बम मतलब जिसको शहतूत बोलते हैं,
हम्म।
आप कह रहे हैं कि बस ग्रीन कवर बढ़ाइए।
वो बहुत ज़्यादा। ग्रीन कवर को आप बढ़ाइए, पहले बेसिक ग्रीन्स आप बढ़ाइए, एकदम छाया आएगी, छाया आएगी, बायोडाइवर्सिटी भी बढ़ेगी। देखो हम लोग यहाँ बैठ के हम लोग बायोफ्यूल्स की बात कर रहे हैं, सीमेंट और कंक्रीट की बात है, कोई बायोडाइवर्सिटी की तो बात ही नहीं कर रहा। बायोडाइवर्सिटी जो आपके बर्ड्स, बीस, बटरफ्लाई हैं वो भी तो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं।
जी।
आपका सीड कैसे बनेगा, आपकी फार्मिंग कैसे होगी, आपका agriculture, farmer is the front line
हम्म।
बिल्कुल।
environmentalist.
हम्म।
हम्म।
Environmentalist कोई एसी कमरों में बैठ के पीएचडी करके यूनिवर्सिटी में नहीं है, वो किसान।
तो ये एक प्रति व्यक्ति कितने पेड़ की ज़रूरत होती है? मैं अभी कुछ दिनों पहले सिक्किम में मैंने देखा, वहाँ पे सरकार ने एक इनिशिएटिव किया है कि हर एक नवजात के ऊपर माँ बाप को ये प्रोत्साहन होता है कि 108 पेड़ लगाएं उस बच्चे के नाम पे।
जी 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 जी
और उन्होंने कहा कि बाद में पता चला कि 108 एक तो शुभ नंबर था, लेकिन उससे नेट ज़ीरो की तरफ वो बढ़ने लगे, क्योंकि पर पर्सन अगर आप 108 पेड़ लगाएं, पर इतना तो यहाँ लगा नहीं सकते, शहरों में तो वो जगह भी नहीं है, और जगह तो सरकार को बतानी होगी कि आप कहाँ लगाएं पेड़।
जी जी हम्म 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 हम्म।
तो लोगों के पास ये भी दुविधा है कि कहाँ लगाएं पेड़ हम।
अगर अगर हम एक औसतन लेकर चलते हैं, हम नंबर्स पे नहीं जाते। लोग कहते हैं हम लोगों ने तीन करोड़ पेड़ लगाए, I don't think so that is the right way. हम लोगों ने दो लाख सत्तर हज़ार हेक्टेयर को हरियाली के नीचे लेकर आए, छाया के नीचे ले आए। द कीवर्ड इज़ छाया।
हम्म।
आप समझिए, अगर आपके पास छाया है तो पक्षियों के घर बनाने की भी जगह है, बायोडाइवर्सिटी के लिए भी है, कूलिंग भी है, क्योंकि अल्टीमेटली मैम आपका जो कूल कूल कूलर है, एसी है, वो तो वृक्ष ही है।
तो सर ये बताइए कि जब बड़े शहरों में जब हम, अगर हम दिल्ली की बात कर लें या मुंबई की बात कर लें, हमारे सहयोगी भी अब जुड़ रहे हैं मुंबई से, तो ऐसे में जब निर्माण होना है, विकास होना है, सड़कें बननी हैं, घर दफ्तर बनने हैं बड़े, तो फिर ऐसे में
बनाइए ना, ज़रूर बनाइए। क्यों स्कैंडिनेविया ने नहीं किया? सारी कंट्रीज देखिए, अभी जर्मनी, हम भी अभी बैकपैकिंग गए थे घूमने, घूमने मतलब नेदरलैंड्स देखिए आप, स्वीडन देखिए आप, वहाँ पर यही है, वो लोग फिफ्टी फिफ्टी जाते हैं, फिफ्टी परसेंट अपना डेवलपमेंट के लिए करते हैं, फिफ्टी परसेंट अपना, कोई भी रिश्ता हो, कोई भी दुनिया का रिश्ता हो तो फिफ्टी फिफ्टी चलेगा ना।
क्या पाया वहाँ पे आपने?
आप अपने शहर को फिफ्टी परसेंट आप ग्रीन स्पेसेस में, ग्रीन स्पेसेस का मतलब ये नहीं होता कि आप जंगल के जंगल लगा दें, ग्रीन स्पेसेस का मतलब है आपके पार्क्स, आपके कम्युनिटी स्पेसेस जो हैं, है ना।
जी।
तो I think fifty fifty is the main thing.
हम्म।
अगर एक गांव भी है, हाँ,
वो बीच का रास्ता है फिफ्टी फिफ्टी, बिल्कुल।
हम्म।
आप अपना ग्रीन कंटेंट बढ़ाइए, आप अपना ब्लू कंटेंट, ब्लू कंटेंट मतलब जल का जो क्षेत्र है, है ना, ये दो चीजें।
हम्म। जी, जल बॉडी, एक ये जो आपने वाटर बॉडीज की बात की है ना, तो वो शहरों की प्लानिंग में ही होना चाहिए।
लेकिन देश के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर की अब बात करें तो ये शहर के बीचों बीच स्थित है G S I T S engineering college, जिसने अपनी एक एकड़ ज़मीन पर जापान की मियावाकी पद्धति से फॉरेस्ट विकसित करने का बीड़ा उठाया।
और सफल भी हुआ है। भीषण गर्मी में भी यहाँ पर लगाए गए पौधे लहला रहे हैं। तो आइए देखते हैं इस रिपोर्ट को और कोशिश करेंगे वापस मुंबई जाने की।
इंदौर के S G S I T S college के कैंपस में लहलहाता ये जंगल एक सामूहिक सोच का नतीजा है। 45 डिग्री की गर्मी में भी इसमें लगे पेड़ लहलहा रहे हैं।
हमारे पूरे कॉलेज के पूरे शिक्षक, कर्मचारी और बच्चों ने इसमें बड़े उत्साह से काम लिया और जब पेड़ लगाए गए तो सभी ने ग्रुप में पेड़ लगाए, एनसीसी, एनएसएस सभी इन्वॉल्व थे। इवन बाहर की कुछ संस्थाएँ भी संस्थान में आकर के उन्होंने पेड़ लगाया और उस समय हम लोगों को लग नहीं रहा था कि ये इतना अच्छा और इतना विशाल स्वरूप ले लेगा, लेकिन हमारे सभी पेड़ों ने करीब सात से आठ फीट की हाइट ले ली है और एक भी पेड़ उसमें जले नहीं है।
कुल 30 एकड़ के इस परिसर में पैंसठ प्रजातियों के 8200 पेड़ हैं। इस जंगल को ऑक्सीजन जनरेटर का नाम दिया गया है। इसकी देखभाल का काम छात्रों के जिम्मे ही है।
इनका ध्यान रखते हैं कि समय समय पर इनको पानी दिया जा रहा है और इनकी अच्छे से केयरिंग कर रहे हैं, देखभाल कर रहे हैं पेड़ों को। जब भी टाइम मिलता है, हमें कॉलेज से फ्री होते हैं तो हम पेड़ों को देखने आते हैं, क्योंकि पेड़ों से मेरे को ज़्यादा बहुत अट्रैक्शन है और मैं नेचर के नेचर लवर हूँ।
इनका हम लोग ख्याल रखते हैं टाइम टू टाइम इनमें सफाई होती है यहाँ पे और इनको पर्याप्त मात्रा में पानी भी दिया जाता है। हमको ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए और पर्यावरण की सुरक्षा करनी चाहिए।
हम लोग यहाँ पे बहुत सारे पेड़े लगाए हुए हैं। यहाँ पे पेड़ों के लिए ड्रिपिंग सिस्टम की व्यवस्था है। हम सब यहाँ का ध्यान रखते हैं।
ट्रीज लगाना तो वैसे भी बहुत अच्छा होता है। इससे कि हमारा environment के ऊपर बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है और टेम्परेचर भी, ओवरऑल टेम्परेचर भी डिक्रीज़ हो जाता है। वही मतलब सबने हेल्प करी है, सबने प्लांटेशन किया है, इवन स्टूडेंट्स भी आके यहाँ प्लांटेशन कर रहे थे, टीचर्स ने भी किया है, स्टूडेंट्स ने भी किया है।
ये पौधे भी खास तरह से लगाए गए हैं। करीब दो मीटर गहरी खुदाई की गई और इसके बाद पाँच परतों में बायोमास, काली मिट्टी, केंचुआ खाद और गोबर खाद डाली गई।
मियावाकी पद्धति के अनुसार ही ये काम किया गया है। इसमें 24 इंच बाई 27 इंच में चार विभिन्न प्रजाति के पौधे लगाया हुआ है। तो ये डेंस फॉरेस्टिंग है, आगे जाके एक बायोडाइवर्सिटी वाला फॉरेस्ट बनेगा ये। और इसमें पक्षी, प्राणी, जंतु, अन्य जीव जाल को भी ये मिल जाएगा। इसको हम लोग सील कर दिया जाएगा। सील करने के बाद इसमें जो बायोडाइवर्सिटी जंगल में कोई भी बाहर से चिड़िया और सब आ सकता है। ह्यूमन अप्रोचेबिलिटी नहीं देंगे। नाम भी लिखा हुआ है कुछ जगह।
ऐसी कोशिशें भरोसा दिलाती हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो इस धरती से प्रेम करते हैं, जो इसे बचाए रखने में लगे हुए हैं।
तो ये थी इंदौर की रिपोर्ट। पीपल बाबा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। ग्रीन कवर और छाया की जो आप बात कर रहे थे, ये लिविंग एग्जाम्पल्स हैं, इंदौर हो या फिर आईआईटी धारवाड़ का कैंपस।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। I had visited Dharwad IIT campus also. Indore के कई कॉलेजेस में हम गए हैं। We are doing about 600 colleges at the moment.
hmm hmm
हमारी एक बहुत बड़ी टीम है, कम्युनिटी बेस्ड है, सारा वॉलंटियर्स काम करते हैं। इसलिए मैं लोगों को ये कहता हूँ कि अपनी एनर्जी कंजर्व कीजिए। uh, हम बहुत ज़्यादा इस डिस्कशन में चल जाते हैं गवर्नमेंट्स क्या कर रही हैं वो हैं, ये द पावर ऑफ वन, हमें हमें करना है। अगर हम ठीक हैं, people get the government they deserve, ठीक है। अगर हम ठीक हैं तो सरकारें भी ठीक काम करेंगे।
तो इन जगहों पे जब आप जाते हैं वहाँ क्या मतलब कैंपस को हरा करने की जिम्मेदारी आपकी रहती है?
जी, हम बेसिकली क्या करते हैं कि जैसे इको क्लब्स होते हैं, इको क्लब्स को उठाते हैं, उनको ट्रेनिंग्स देते हैं।
जी।
तो हमारे चार या पाँच दिन की ट्रेनिंग होती है, बेसिक स्किलिंग करते हैं, क्योंकि हमें है कि हम उनको इंडिपेंडेंट करें, है ना। हमने जो काम किया ढाई तीन करोड़ का वो किया, दो लाख सत्तर हज़ार हेक्टेयर लगाए, वो वो शरीर नश्वर है, अभी हो सकता है चार पाँच साल में हम ना रहें, लेकिन जो आप स्किलिंग देते हैं, जो बच्चों को देते हैं, तो अभी तक हम लोगों ने फोर लाख पीपल को एम्पावर किया है, अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड फैमिलीज़ को किया है।
तो आप ट्रेन कर रहे हैं। हम्म हम्म। जी। यहाँ स्कूल्स के लेवल पे भी कर रहे हैं?
स्कूल्स पे मैम, स्कूल्स पे we have done about six, हाँ, six hundred, six hundred fifty schools तो सिर्फ दिल्ली एनसीआर के किए हैं।
दिल्ली में भी कर, दिल्ली में बड़ी ज़रूरत। अच्छा।
कोई ऐसा शायद ही ऐसा दिल्ली का कोई स्कूल होगा, हम सरकारी स्कूलों पे ज़्यादा।
तो आपके इनिशिएटिव से अगर कोई जुड़ना चाहे तो कैसे अप्रोच करे, कैसे बात करे?
जी, कुछ भी नहीं है, बस वो सोशल मीडिया पे, ईमेल पे हमें लिखते हैं, हम उन्हें बुला लेते हैं, हम उन्हें सीधा प्लांटेशन साइट पे बुलाते हैं, जहाँ हमारी नर्सरीज हैं, हमारे खाद बनती है, जहाँ हमारे पौधे बनते हैं, पौधे तैयार होते हैं, वहाँ आके उसको हम बेसिक स्किलिंग करते हैं और उनको अगर सपोर्ट चाहिए तो हम पौधे भी देते हैं, खाद भी देते हैं, उनको बताते हैं।
हम्म। जी। चलिए जी। देते हैं और बताते हैं कि कैसे प्लांटेशन करना है,
सबसे ज़रूरी बात, पौधा लगाना नहीं होता, उसको तीन साल ज़िंदा रखना है।
संरक्षण जिंदा रखना है।
गाय, भैंस, बकरी और ह्यूमन बीइंग से उसको बचाना होता है, उसकी फेंसिंग करनी है, उसकी, तो ये एक प्रोसेस होता है।
हम्म हम्म
अगर वो इसलिए हम सारा फोकस अपना सिटीजन पे रखते हैं।
जी।
हम्म।
सिटीजन सेंट्रिक सारी चीज़ें होती हैं। अगर आपने वो संस्कार लोगों को दे दिया, बच्चों को दे दिया, यूथ को दे दिया।
बिल्कुल।
चलते हैं मुंबई अपने सहयोगी के पास। जी पारस, आपके साथ जो मेहमान हैं, कि किस तरह की कमी है मुंबई शहर में, क्या सुधारने की जरूरत है?
जी बिल्कुल, प्रभु साहब हमारे साथ हैं। हम पहले भी उनसे बात कर रहे थे इस पूरे मुद्दे को लेकर कि किस तरीके से हर साल मुंबई में बारिश होती है और बारिश होने के बाद ऐसे हालात हो जाते हैं कि लोग अपने घर से नहीं निकल पाते हैं, जल जमाव की स्थिति बन जाती है। प्रभु साहब, क्या सबसे बड़ी दिक्कत जो है वो मुंबई में है, क्योंकि हर साल बारिश होती है, जल जमाव की स्थिति उत्पन्न होती है, लोगों के लिए दिक्कतों का माहौल बन जाता है, लोग घर से बाहर नहीं निकल पाते हैं। क्या ऐसी चीज़ें हैं जो मुंबई में टाउन प्लानिंग को लेकर करनी चाहिए और ऐसी क्या चीज़ें हैं जो टाउन प्लानिंग को लेकर मुंबई में कमी है जिसकी वजह से हर बारिश में इस तरीके की स्थिति उत्पन्न होती है?
नहीं, अभी टाउन प्लानिंग के हिसाब से ओपन स्पेसेस होने चाहिए, लेकिन ओपन स्पेसेस तो है नहीं। मैं समझता हूँ पूरे विश्व में मुंबई एक ऐसा शहर है जहाँ पे एक हज़ार पॉपुलेशन के पीछे सबसे कम ओपन स्पेसेस है। तो गार्डन, प्लेग्राउंड, तालाब वगैरह जो भी रखने चाहिए वो रखे नहीं, और समुंदर में भी रिक्लेमेशन लगातार बना रहा। तो टाउन प्लानिंग के कोई नियम मुंबई में पाले नहीं गए, इसके लिए ये दिक्कत है। अब दिक्कत तो आ गई है, अब ज़मीन का एक इंच भी बचा नहीं है कि ऐसी ज़मीन रखें कि जिसमें से ज़मीन के अंदर पानी चला जाए। तो अब सिर्फ हम ये कर सकते हैं कि पानी जहाँ पे गिर रहा है उसको किसी भी तरह से जमने नहीं दें। तो ज़मीन के नीचे रिजर्वायर बनाए बनाए गए हैं जिसमें वो पानी चले जाता है, और फिर जब बरसात कुछ कम होती है तो वो रिजर्वायर से वो पानी समुंदर में फेंका जाता है। यही अब एक तरीका बचा हुआ है, वरना इमारत लंबी की लंबी, ज़्यादा से ज़्यादा लंबी इमारतें बनती जा रही है, जिससे जो बादल है वो मुंबई के ऊपर निकल नहीं जाते। पहले तो निकल जाते थे, अभी इतनी ऊंची बिल्डिंगें हैं कि वो बादलों को रोक के और ज़्यादा बरसात बरसा रही है। और उस पानी को जाने के लिए जब तक आप मैकेनिकल तौर पर कोई ऐसा बंदोबस्त नहीं करेंगे तब तक दिक्कत तो कुछ हद तक रहेगी ही। लेकिन अब ये तय हुआ है और अब इसका अमल भी हुआ है कि अगर पानी बहुत ज़्यादा बरसेगा तो कुछ देर तक शायद पानी रहे, लेकिन पाँच या दस मिनट में उस पानी को किसी भी तरह से उसको निकला जाए, ऐसी व्यवस्था अब करने की कोशिश है।
तो पारस बात कर रहे थे वहाँ पर मौजूद टाउन प्लानर से, जिन्होंने कहा कि इस बात पर जोर देना चाहिए कि जो वाटर बॉडीज़ हैं वो शहरी इलाकों में भी बने रहें और फिर कोशिश रहे कि उनको नुकसान ना पहुंचे, ये इस वक्त की बहुत बड़ी ज़रूरत है।
जी। और इसके साथ साथ एक उसके दूसरे पहलू पे भी अब हम बात करेंगे, जिसमें कि एक बहुत बड़ा हिस्सा है ट्रांसपोर्ट का। हमें से बहुत से लोग जलवायु परिवर्तन की वजह से जंगल की आग, चक्रवात, बाढ़ की बढ़ती घटनाओं को काबू में करने की अपनी अक्षमता का रोना रोते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग अपने स्तर पर इसे रोकने के लिए ठोस कदम नहीं उठाते। प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन की एक बहुत बड़ी वजह है पेट्रोल डीजल से चलने वाली गाड़ियां। परिवहन से दुनिया का 20% उत्सर्जन जो है, कार्बन एमिशन है, वो होता है। परिवहन को कार्बन मुक्त करने के लिए इसके एमिशन में कटौती का एक आसान तरीका है कि पेट्रोल से चलने वाली कारों के बदले ट्रेन, साइकिल, इलेक्ट्रिक व्हीकल का इस्तेमाल हो, जहां तक संभव हो पैदल चलकर आना जाना करें या सबसे शून्य उत्सर्जन वाला ट्रांसपोर्ट। इसलिए अब हमें ग्रीन ट्रांसपोर्ट की तरफ अपने कदम और तेजी से बढ़ाने होंगे।
जी, और इसी पर चर्चा करने के लिए दो खास मेहमान, अमित भट्ट हैं एमडी आईसीसीटी इंडिया के और साथ ही Tarun Sharma president World Wizard Mobility के। और आप दोनों का स्वागत है हमारे इस टेलीथॉन से जुड़ने के लिए। अमित, मैं अगर आपसे शुरू करूं, ऑप्शंस हैं मार्केट में, लेकिन क्या ऑप्शंस आम उपभोक्ता अडॉप्ट कर रहा है? इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की मांग बढ़ रही है क्या वाकई?
मांग बढ़ रही है, लेकिन जितनी बढ़नी चाहिए थी उतनी नहीं हो पा रही है, क्योंकि उसका मेजर कारण यह है कि अभी भी कॉस्ट व्हीकल्स की ज़्यादा है। तो हालांकि लाइफ साइकिल कॉस्ट में अगर आप देखेंगे तो इलेक्ट्रिक व्हीकल चीप होते हैं, लेकिन जब आदमी कोई गाड़ी खरीदता है वो लाइफ साइकिल तो उतनी नहीं देखता है, वो देखता है कि मुझे अभी कितना पैसा देना पड़ेगा। तो अपफ्रंट कॉस्ट इन व्हीकल्स की अभी ज़्यादा है, इसलिए उतना ज़्यादा स्केल अप नहीं हो पा रहा है। लेकिन हाँ, जैसे जैसे इसकी कॉस्ट कंपेटिटिव होती जाएगी, स्केलिंग अप उसकी बेटर होगी।
तो sustainable ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए इस वक्त जो पर्सनल ट्रांसपोर्ट सिस्टम, उसके लिए आप क्या सुझाव देंगे कि इस इस तरह के व्हीकल्स की कीमतें कम हो ताकि मार्केट में अवेलेबल मांग बढ़े इसकी?
जी
बिल्कुल, मांग बढ़ने के दो तीन तरीके हो सकते हैं। एक होता है कि आप गवर्नमेंट उनको सब्सिडाइज करें, जो कि हम ईवी पॉलिसीज़ में देखते हैं, और लेकिन हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम सारे व्हीकल को सब्सिडाइज कर दें। तो उसके लिए दूसरा पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट है जो है फ्यूल इकोनॉमी स्टैंडर्ड्स। तो यूरोप या यूएस में क्या होता है कि गवर्नमेंट बोलती है कि आपकी टेल पाइप से जो निकलेगा धुआं उसको हम रेगुलेट करेंगे। तो अगर अब उसको हम टाइटन करते हैं तो जो हमारे मैन्युफैक्चरर्स हैं गाड़ियों के, वो और क्लीन और ग्रीन व्हीकल्स लेके आते हैं, चाहे इलेक्ट्रिक हो या हाइब्रिड हो, फिर वो उसको सेल करते हैं। तो हमें इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स भी देखने चाहिए। जैसे अभी ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने एक फ्यूल इकोनॉमी स्टैंडर्ड लाया है कार के लिए, काफ़ी स्ट्रिंजेंट स्टैंडर्ड प्रपोज किए हैं। अगर हम उसको अडॉप्ट करते हैं तो इलेक्ट्रिफिकेशन बहुत ज़्यादा स्पीड से आगे बढ़ेगा।
जी जी, तरुण जी भी हमारे साथ हैं। पर तरुण जी, ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अलावा और क्या तरीके हो सकते हैं सस्टेनेबिलिटी के? ये भी लोग कहते हैं कि आप चलें पैदल, तो पैदल चलें कैसे जब शहरों में चलने की जगह नहीं है, फुटपाथ्स नहीं बनते हैं। जो बेसिक्स की बात करें, इलेक्ट्रिक व्हीकल तो उसके बाद आती है। लोग अगर चलना चाहें एक किलोमीटर भी तो चलने की जगह नहीं है। तो जो हमारी सिटीज़ डिज़ाइन हो रही हैं उसके बारे में क्या सुझाव होगा आपका?
देखिए, आज की डेट में पॉल्यूशन एक एक रियल इश्यूज है और I think to a certain extent आप जो अर्बनाइजेशन है उसको भी स्टॉप नहीं कर सकते। लाइकवाइज जैसे आप बोल रहे हैं कि सिटीज में चलने की जगह नहीं है, that's becoming a real problem. But कहीं ना कहीं आपको ये देखना पड़ेगा कि जैसे रिपोर्ट्स हैं उसमें 40% जो पॉपुलेशन, जो पॉल्यूशन का जो इशू है वो 40% व्हीकल से आ रहा है। सो, कहीं ना कहीं हमें ये देखना पड़ेगा कि हम जो आज की डेट में जो पेट्रोल और डीजल के व्हीकल जो यूज कर रहे हैं उसका यूटिलाइजेशन कम से कम करें।
हम्म।
और ईवी एक एक सोल्यूशन है। उसके अलावा डेफिनेटली जो वाटर कंजर्वेशन है उस पर हमें देखना पड़ेगा। जो जो लोकलाइजेशन है, जितने भी पार्ट्स हम लोग बना रहे हैं या sustainable वे में हम इसको जो हमारी व्हीकल्स हैं उसको यूज करें, वो एक बहुत बड़ा पार्ट रहेगा।
हम्म।
हमारी तरफ से, हमारी कंपनी की तरफ से एक एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मोटिव हमारा ये है कि हम CO2 emission को कम करें, because जो गवर्नमेंट की भी बात है, जैसे गवर्नमेंट भी ट्राई कर रही है कि बाय 2030 अगर 30% ईवी पेनिट्रेशन हो जाता है, सो आई थिंक उससे अप्रॉक्सीमेटली 18% तो CO2 का एमिशन जो है
जी।
पर ई जी जी पर ईवी पेनिट्रेशन ही इसका क्या सोल्यूशन है?
ऑलरेडी कम हो जाएगा।
क्योंकि लिथियम बैटरीज की भी अब तो बहुत चर्चा होती है, that is another level of pollution.
तो हमने एक रिसर्च की थी, बिल्कुल।
और पब्लिक ट्रांसपोर्ट ज़्यादा बढ़ानी नहीं चाहिए।
तो तीन स्ट्रैटेजी अभी जो निकली हैं जो बोलती हैं sustainable ट्रांसपोर्ट की, एक होती है अवॉइड, शिफ्ट और इंप्रूव। सो अवॉइड होती है आपकी अर्बन प्लानिंग। तो जैसे दिल्ली में आप देखें कि हर आदमी जो द्वारका में रहता है वो गुड़गांव या दिल्ली काम करने आता है, वो द्वारका में ही काम क्यों नहीं करता है?
हम्म।
तो हमें लैंड यूज़ का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा ताकि लोगों को लॉन्ग डिस्टेंस ना ट्रैवल करना पड़े।
या वर्क फ्रॉम होम एक हो सकता है।
वर्क फ्रॉम होम हो सकता है, लेकिन कुछ सेगमेंट है जहाँ वर्क फ्रॉम होम नहीं हो सकता, उनको ट्रैवल करना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
तो एक अवॉइड जो अर्बन प्लानिंग का है। सेकंड है शिफ्ट। हमारा फोकस, हमारा पैसा वॉकिंग, साइकिलिंग और पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे जाना चाहिए। तो हम काफ़ी अच्छा मेट्रो में कर रहे हैं, बट बसेस में भी हमको और करना पड़ेगा।
हम्म।
और तीसरा है इम्प्रूव, कि हमको फ्यूल टेक्नोलॉजी, अगर 20 साल पहले देखें दिल्ली ने सीएनजी में सारा ट्रांजिशन किया था, बस से तो ऑटो रिक्शा, अब हमारे पास इलेक्ट्रिक भी हैं।
जी।
So can we start accelerating that shift, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी अब अवेलेबल है
hmm.
पर अमित, हम कुछ देर पहले सोनम वांगचुक से भी बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि लेह लद्दाख में भी इस तरह के व्हीकल्स की डिमांड होती है, बड़े शहरों के लिए नहीं है ये, हर गली नुक्कड़ या फिर छोटे गांव देहात या फिर ऊंचाई पर बसे शहरों के लिए भी इस वक्त की सबसे इम्पोर्टेंट ज़रूरत यही है।
जो 20 साल पहले थी। बिल्कुल बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट जरूरत है।
हम्म।
और अभी तक हम खाली फाइनेंशियल इंसेंटिव दे रहे थे, यानी हम पैसा दे रहे थे कि OEMs को, को अपने इलेक्ट्रिक कार बेचें या उपभोक्ता कार खरीदें या टू व्हीलर खरीदें।
हम्म।
अब हमें रेगुलेशन लाना पड़ेगा जिसमें हमें उनको मैंडेट करना पड़े कि एक सर्टेन पोर्शन वो इलेक्ट्रिक व्हीकल सेल करें, जिससे कॉस्ट ऑटोमेटिकली कम डाउन होगी।
जी। हम्म। हमारे साथ और भी मेहमान जुड़े हैं और हम उसकी बात करेंगे कि क्लीन एनर्जी जो है वो कैसे मुमकिन है। तो आपको बता दें कि आज के दौर में जो कई तरह के बदलते हुए जलवायु की बहुत सारी जो वजह हैं उसमें एक ये भी है कि नुकसान जो है वो पारंपरिक ऊर्जा से होने वाले उत्सर्जन से हुआ है, जैसे कोयला, पेट्रोल, डीजल, ईंधन, ये तमाम इस्तेमाल होते हैं तो उनका जो धुआं है वो पर्यावरण पर असर डालता है। इसलिए ज़रूरी है कि स्वच्छ ऊर्जा का इस्तेमाल किया जा सके और स्वच्छ ऊर्जा यानी ऐसी ऊर्जा जो या तो हरित या ग्रीन हो और इस बार बार इस्तेमाल किया जा सके। तो इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं विभूति गर्ग, जो साउथ एशिया डायरेक्टर हैं आई ई ई एफ ए की। विभूति, क्या क्या तरीके हो सकते हैं क्लीन एनर्जी के लिए? ये शिफ्ट कितना देख पा रही हैं अभी आप, किस तरह का शिफ्ट हुआ है?
आप देखेंगे इंडिया में जो बढ़ती आर्थिक विकास है उसके लिए हमें ऊर्जा की डिमांड और बढ़ती ही जा रही है और अर्बन सिटीज़ में पॉपुलेशन बढ़ रही है। अब ये विकास सतत तरीके से हो, हमें ये सुनिश्चित कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपने जैसे कहा थर्मल पावर प्लांट जो कोयले से उत्पादित ऊर्जा से जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशंस और बढ़ती जा रही हैं, ये हमें कम से कम और लगानी चाहिए। इसकी बजाय जो हम कर सकते हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी, चाहे वो सोलर हो, विंड हो, उससे उत्पादित ऊर्जा से हमें ये डिमांड मीट करनी चाहिए। और ना ही केवल utility scale projects but rooftop solar या रूफटॉप कमर्शियल और इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स भी इसको लगा सकते हैं। इसके लिए हमें गवर्नमेंट पॉलिसी का बहुत बहुत सपोर्ट चाहिए और फाइनेंशियल सपोर्ट भी चाहिए।
बिल्कुल।
जनवरी 2024 में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने सूर्योदय स्कीम निकाली है। इसका बहुत अच्छा इम्पैक्ट हो सकता है अगर हम ये सुनिश्चित करें कि ये पूरी तरीके से पॉलिसी अमल हो।
हम्म।
थोड़ी सी दिक्कतें हैं बट उस उन दिक्कतों को अगर हम एड्रेस कर पाएँ और इसको हम सोलर रूफटॉप को और बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स को, रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स को अगर हम से हमारी डिमांड पूरी होए, उससे हम काफ़ी हद कार्बन डाइऑक्साइड।
जी। तो आप कह रहे हैं कि ऑप्शंस हैं और सरकार थोड़ा और पुश करे तो ये अडॉप्ट भी और आसानी से घरों में, छोटे शहरों में हो सकते हैं। कार्तिक गणेशन डायरेक्टर CEEW के हमारे साथ अब जुड़ रहे हैं और साथ ही अनिरुद्ध सारस्वत जो को फाउंडर हैं ओरियाना पावर के। आप दोनों का स्वागत है स्टूडियो में। कार्तिक, जो बात विभूति करी इसको मैं और आगे बढ़ाती हूँ। जो दर्शक इस वक्त हमको देख रहे हैं, हम आज क्योंकि बात कर रहे हैं सुझावों की, प्रॉब्लम्स हम सबको पता है, एमिशंस हैं, किस तरह से एमिशंस हो रहे हैं हमारे और किस तरह से हमारा जो कवर है वो बर्बाद हो रहा है, लेकिन सोलर पैनल्स इस वक्त ऑप्शन है आम घरों के लिए, आम दर्शकों के लिए।
बिल्कुल है, शहरी, खास करके शहरी इलाकों में जहाँ पे बिजली की जो आपूर्ति है वो पूरी नहीं हो पा रही। जैसे आप देखेंगे अभी राजस्थान में रात में आठ बजे से लेकर तीन बजे तक, सुबह तीन बजे तक अभी पावर कट का चल रहा है इंडस्ट्रियल एरियाज में, क्योंकि जहाँ पे शहरों में उनको बिजली बिजली की ज़रूरत पड़ती है वो पूरा करने के लिए उनको कहीं ना कहीं आउटेज आउटेज भी ज़रूरी पड़ता है।
और इसके लिए दिल्ली जैसे शहरी इलाकों में, नहीं तो मुंबई सुन लीजिए, जहाँ पे टैरिफ्स जो हैं घरेलू जो होते हैं लगभग सात रुपये से लेकर ग्यारह रुपये तक, उस दाम पे तो आपको अगर आप अपने बिल्डिंग में अपने घर के ऊपर भी सोलर पैनल लगवा देंगे तो आपको वो फ़ायदेमंद ही होगा। पर ये जो है ना ही बस अर्बन एरियाज़ में ज़रूरी है, खास करके रूरल एरियाज़ में भी। अभी प्रधानमंत्री ने जो न्यू स्कीम भी शुरू किया था उसके लिए कि लगभग दस, दस करोड़ घरों में, ए, एक करोड़ घरों में, दस, एक करोड़ घरों में, एक करोड़ घरों में लगभग तीन किलोवाट तक का कनेक्शन जो लगा सकता है, इससे लोगों को 300 यूनिट प्रति महीने मिल सकता है उनका, उनके कंजम्पशन के लिए।
एक करोड़।
वैसे भी स्कीम्स हैं जिनसे जो
But how does one reach to these schemes? Like जो जानता नहीं है जो डिटेल उसके बारे में तो।
राइट, इसके लिए वैसे एक साइन अप, साइन अप भी था जहां पे बताया गया था मिनिस्ट्री ऑफ पावर से कि लगभग उनके सारे साइन अप्स आ गए थे कि एक करोड़ लोगों ने साइन अप भी कर लिया था इस स्कीम के लिए। अभी रोल आउट की ज़रूरत है। मतलब इसमें यह है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो थोड़ा सा सेंट्रल सब्सिडी से आएगा, थोड़ा स्टेट सब्सिडी से आएगा, थोड़ा ग्राहक को भी देना पड़ेगा।
तो कितना लोगों को प्रोत्साहन दिया जा रहा है? ऐसे कोई लगाना चाहे इंडिविजुअल लेवल पे तो कितनी कीमत इसकी होती है?
बिल्कुल।
थोड़े प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस की अगर बात कर लें कि आप बताएं कि क्या हो पा रहा है अनिरुद्ध, क्या लोग इसके लिए आगे आ रहे हैं, उनके लिए आसानी है क्या? अगर मैं सोलर पावर पे आज शिफ्ट करना चाहूँ तो कहाँ जाऊँ, कैसे करूँ, क्या होता है इसमें?
सोलर पावर एक ऐसी चीज़ है जो इजीली अवेलेबल है, राइट। एक छत पे उतनी एनर्जी बरसती है जो हम पूरे साल भर यूज़ कर सकते हैं।
जी जी।
इतना पानी बरसता है कि हम उसको पूरे साल भर पी सकते हैं, सालों तक पी सकते हैं, लेकिन हम उस सोलर एनर्जी को कंजर्व यूज़ नहीं कर रहे हैं। टेक्नोलॉजी is there, पानी को यूज़ नहीं कर रहे हैं, कंजर्वेशन नहीं कर रहे हैं, हार्वेस्टिंग नहीं कर रहे हैं। सोलर में आज की डेट में सोलर की पावर इसलिए यूज़ नहीं हो रही है कि वो सस्ती है कोयले से। कोयले की पावर आज की डेट में महंगी है। इंडस्ट्री में नौ रुपये यूनिट है, किसी किसी स्टेट में बारह रुपये भी है।
सोलर में क्या है?
सोलर में आज की डेट में अगर आप अपनी कॉस्ट से लगाते हैं तो आपको मात्र डेढ़ रुपये, पौने दो रुपये, दो रुपये बिजली पड़ेगी।
हम्म। बताइए तो कितना सस्ता, बिजली का बिल कितना कम हो जाएगा?
कितना सस्ता है आपका रेजिडेंशियल का जो नॉर्मल बिल आता है वो भी पाँच छः रुपये यूनिट है, तो वो इतना सस्ता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंडस्ट्री में नौ रुपये यूनिट का रेट है और वहाँ पर हर तरह के बिजनेस मॉडल अवेलेबल हैं। जैसे हमारी कंपनी है, आप अपनी इन्वेस्टमेंट से लगाना चाहते हैं तब भी लगाने को तैयार है, आप हमारी इन्वेस्टमेंट से लगवाना चाहते हैं वो भी लगाने को तैयार है, आप ये बोलते हैं कि आप बैंक से हमारी फाइनेंसिंग करा दीजिए, उसके लिए भी तैयार हैं।
पर पर कंज्यूमर्स का दिमाग इतना खुल चुका है कि वो एक्सेप्ट कर रहे हैं।
एक्सेप्टेंस धीरे धीरे आ रही है। जैसा अभी अभी सर ने बताया कि एक करोड़ घरों में सोलर लगने का है, आप पोर्टल पर रजिस्टर करिए, उसमें अठहत्तर हज़ार रुपये सबसे सब्सिडी है, आपको बाकी बैंक फाइनेंसिंग कर रही है, पीएसयू ऑलरेडी उस पर काम कर रहे हैं, आपको अवेयर होने की ज़रूरत है,
हम्म।
तो जी एक छोटा सवाल विभूति से करेंगे, वो आ, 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 जुड़ रही हैं लेकिन आ, शायद उनको कहीं जाना है।
इंफॉर्मेशन का फ्लो is there.
विभूति, जो बड़ा सवाल है कि जो क्लीन एनर्जी की तरफ हम आगे बढ़ेंगे तो एक तरह से हम जो थर्मल पावर प्लांट्स को नकारेंगे और उसका जो एमिशन है वो भी बहुत हद तक कम होगा। तो हम सबको ये समझने की ज़रूरत है कि हम अगर विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं तो हम आ, इस वातावरण से कुछ कम भी कर रहे हैं अपनी इस चॉइस से।
बिल्कुल, जैसे मैंने पहले कहा कि डिमांड तो बढ़ रही है, इंडिया के पास अपना कोयला है, तो पहला हमारा हमेशा ये एनर्जी सिक्योरिटी को लेके हमेशा यही रहेगा कि हम अपनी जो हमारे खुद के देश में उत्पादन ऊर्जा हो सकती है हम उसी को करें। तो कोयला एक नॉर्मल, डेफिनेटली एक नॉर्मल चॉइस हो जाता है गवर्नमेंट के लिए, but at the same time वो sustainable नहीं है।
जी।
उसका जो कॉस्ट है, अभी हम कॉस्ट की बात कर रहे थे, कितना टैरिफ बढ़ रहा है, ये एक्सपेंसिव होता जा रहा है, वो इन्फ्लेशनरी है। बट जबकि हम ये देख रहे हैं टेक्नोलॉजी इनोवेशन से सोलर और विंड के प्राइस गिरे जा रहे हैं। अगर हमें फाइनेंसिंग मिल जाए, जो cost you know cost of financing जो अभी बहुत ज़्यादा है रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स के लिए, because risk थोड़े से उसमें ज़्यादा है, टेक्नोलॉजी रिस्क अब रहा नहीं है, लेकिन ऑफ टेकर रिस्क है।
जी।
ये सब अगर हम इश्यूज एड्रेस कर लें, कॉस्ट ऑफ फाइनेंसिंग कम हो जाए और अपनी जो नई डिमांड है और जो एग्जिस्टिंग डिमांड है उसको अब रिन्यूएबल एनर्जी की उससे पूरी करें, यही आगे sustainable वे में उस डिमांड को पूरे करने का एक तरीका है।
जी। एक हाँ, हाँ, बहुत छोटा सा एक और लोगों के समझने के लिए सवाल आ, आ, मैं आपसे अनिरुद्ध पूछना चाहूँगी कि लोगों को उतनी ही सहूलत होती है सोलर एनर्जी से भी जितनी कि अदरवाइज आप बिजली से कभी भी ऑन कर लें, जैसे बरसात का दिन हो या जब धूप ना निकले, तो समस्या लोगों के दिमाग में ये है कि समस्या आएगी क्या, आप उतना कंज्यूम।
आप ये समझिए, सोलर पावर जो है वो आपके जो आपके प्राइसेस है, जो आपका बिजली का बिल आता है उसको ऑफसेट करती है।
हम्म।
सोलर से आपको डायरेक्ट चलाने के लिए बैटरी सिस्टम लगाना पड़ेगा, वो आज की डेट में थोड़ा महंगा है और डाउन द लाइन वो सस्ता हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज के समय में आप सोलर पावर यूज़ करें, अपने बिजली के बिल को घटाएं, और बिजली का बिल जैसे अभी ये जो योजना आई है, ये योजना भी आपके वो यूनिट्स को फ्री करने के लिए आई है and
हम्म।
हम्म, हम्म।
you can utilize it for twenty five years.
और साथ ही आप पर्यावरण को नुकसान भी कम कर रहे हैं। जी।
नहीं कर रहे हैं।
सरकार की तरफ से इस वक्त तुरंत आप क्या कहेंगे, क्या सुझाव आप दे सकते हैं जिससे कि लोग इससे ज्यादा अपनाएं? सरकार को क्या करना चाहिए?
पहली बात तो यह है कि लोगों को समझाना चाहिए कि जो जिस टैरिफ पे, जिस दाम पे हमें ग्रिड वाली बिजली मिल रही है वो sustainable नहीं है लॉन्ग रन में, क्योंकि यूटिलिटीज़ जो हैं, जो बिजली वितरण कंपनियां जो हैं, जो हमें बिजली बेचती हैं, वो लॉसेस में चल रही हैं
हम्म।
जी।
खास करके। तो जितना से जितना कंजम्पशन हम अपने ही, जो जो अभी हम कंज्यूमर कहलाते हैं, उनको हम प्रोज्यूमर कहलाएंगे, क्योंकि हम अपने ही छत पे बिजली की प्रोड्यूस कर रहे हैं
हम्म।
प्रोड्यूस करें, बिल्कुल,
और इस वजह से हम प्रोज्यूमर बन जाते हैं। जितना हद तक हम प्रोज्यूमर बन सकते हैं उतना हद तक बिजली कंपनी जो है कंज्यूम भी करें, तो उतना हद तक बिजली कंपनी पे जो बोझ है आज कि हर यूनिट बेचते हैं उनको कितना होता है, लगभग साठ साठ पैसे से लेकर अस्सी पैसे तक उनको लॉस होता है, वो कम हो सकता है।
मतलब प्रोड्यूस करें और कंज्यूम करें, हम्म, प्रोज्यूमर, जी जी
बिल्कुल।
और दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि सोलर तो बिल्कुल ज़रूरत है, ज़रूरी है हमारे लिए, और ग्रिड का जो जिस स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, क्योंकि जितना हमने ग्रिड से ले लिया उसके बाद तो ग्रिड रात को तो चाहिए हमें, तो उसको मेंटेन करके तो रखना ही है।
हम्म।
और उसके लिए हमें ये प्लान करना होगा कि जब सोलर बिजली नहीं है तब कौन से स्रोत से हमें बिजली मिलेगा,
हम्म।
जी।
उसके बारे में सोचना भी ज़रूरी है।
और बैकअप
हम्म।
स्टोरेज
प्लानिंग भी होनी चाहिए।
तो जो
बैकअप उसकी होनी चाहिए, वो होगा तो मेरे ख्याल से लोगों के
वैकल्पिक तरीके हैं उनके ऊपर शिफ्ट करना, इसमें सोलर भी है, विंड भी है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी भी है, पर यहाँ हमारे इलाकों में सोलर जो है एक बहुत सस्ता और बहुत ज़्यादा अवेलेबल है आपके पास, धूप और गर्मी से लोग इतने परेशान रहते हैं, उसको इस्तेमाल कर लें तो बिजली का बिल भी कम होगा। अब आपके लिए एक सवाल, आपसे हम लगातार सुझाव मांग रहे हैं, अपनी राय में भेजिए इस क्यूआर कोड को स्कैन करके और अपना जवाब आप हमें दीजिए। सवाल है कि क्या गर्मी और बारिश से लड़ने के लिए बनी मौजूदा व्यवस्था फेल है?
बिल्कुल, आपको बता दें कि वर्तमान में कहीं ज़रूरत से ज़्यादा बारिश पड़ रही है तो कहीं सूखा है, कहीं सूखे के बाद अचानक से बाढ़ आ जाती है, पता नहीं चलता कब बारिश होगी कब गर्मी पड़ेगी। इन सब के बीच सवाल वही है कि बारिश गर्मी से लड़ने के लिए व्यवस्थाएं सही हैं या नहीं।
एक ब्रेक ले रहे हैं, हम लौटते हैं, जुड़े रहिए हमारे साथ, जारी है हमारा टेलीथॉन।
आप देख रहे हैं एनडीटीवी का टेलीथॉन, गर्मी में पिघलते बारिश में ढहते शहर। जुड़िए NDTV India Telethon से। कभी हीट वेव से बुरा हाल तो कभी बारिश से बेहाल। जाहिर है निर्माण से लेकर तकनीक में कुछ नया करने की जरूरत है। आपकी सलाह क्या है, हमें व्हाट्सएप कर कर मैसेज कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर।
जी, हमारे साथ इस वक्त जुड़े हमारे सहयोगी निहाल किदवई बैंगलोर से। हम लगातार बात कर रहे हैं कि शहरों में क्या गड़बड़ है और क्या हम सुधार सकते हैं। निहाल, आपके साथ एक खास मेहमान भी हैं जो पर्यावरण पर लगातार काम कर रहे हैं। बैंगलोर शहर भी एक ऐसा है जो पहले गार्डन, सिटी ऑफ गार्डन्स कहा जाता था, लेकिन अब वहाँ पर कई समस्याएं हैं इसी शहरीकरण से। तो आप उनसे बात करें, क्या गलत हो रहा है बैंगलोर में और क्या सुधारा जा सकता है यहाँ पे भी।
देखिए, सबसे पहले आपको बता दूं कि मैं बेंगलुरु शहर के बीचों बीच कब्बन पार्क में हूं और हमारे कैमरा पर्सन कुमार जब बाईं तरफ कैमरा को पैन करेंगे तो यहाँ जो आपको हरियाली दिख रही है, चारों तरफ पेड़ और ये सब कुछ दिख रहा है, वो यहाँ पर इस तरह से अब तक बचा हुआ है। चूड़ी शिवराम मैडम यहाँ पर हैं, इन जैसे लोगों की वजह से ही जो हमेशा पर्यावरण से जुड़े हुए मुद्दों को उठाती हैं, आम लोगों की आवाज़ बनती है, सरकार के साथ लड़ती हैं, प्रशासन के साथ लड़ती हैं, बृहद बेंगलुरु महानगर पालिका के साथ लड़ी। बचपन से इस शहर में इन्होंने वक्त गुजारा है और शायद इसीलिए ये प्यार इस शहर के लिए जगा कि यहाँ के पर्यावरण को बचाएं। मैडम, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। जब आप छोटी थी और अब मैं बेंगलोर शहर में इतना सारा बदलाव आया है कि हमें याद है कि 2005 में जब मैं यहाँ आया था तो वहाँ पर एसी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी और पाँच छः सालों के बाद एसी की ज़रूरत पड़ने लगी। आपके बचपन के वक्त में और अब में क्या फ़र्क आपको दिख रहा है और क्या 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 समस्याएं बढ़ी हैं और क्या इसका समाधान हो सकता है?
बहुत बहुत फ़र्क पड़ गया है। देखिए, जो Bangalore the Bangalore I grew up in, हमारा घर में पेड़ थे।
The elders in the family had this concept, घर में पेड़, you know, to grow trees in the house. तो ऐसा environment में हम you know we grew up. और जब मैं कॉलेज में थी, we were all tree wardens. Tree warden का एक कॉन्सेप्ट था फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो हमको दिया था टू बिकम विजिलेंट। अगर कोई पेड़ काट रहा है, we could go and report to the department and they would take action. वो टाइम में तो मोबाइल फ़ोन नहीं था, कुछ नहीं था।
अब ऐसा नहीं होता है क्या?
बिल्कुल नहीं होता है। दो साल पहले मैं एक बड़ा वाला पेड़ काट रहा था and on that main road there were very old trees, actually जो रिंग रोड बनाया है। मुझे तो इतना गुस्सा आ रहा था, दुख हो रहा था। Why was it being cut? Because वो जो कॉम्प्लेक्स है, वो दुकान जो थे, उनका बोर्ड को कवर कर रहा था वो ट्री, इसलिए काट रहा था। सो, वो टाइम में मैं फ़ोन लगाने लगी एनवायरमेंटल, देखो देखिए मैं एनवायरमेंटलिस्ट एक्टिविस्ट तो नहीं हूँ, बट मैं एक्टिविस्ट लोगों को सिर खाती हूँ जब भी कुछ देखती हूँ मेरा फ्रेंड्स को।
लेकिन मैडम पेड़ काटे गए, ठीक है, उससे तो बहुत बड़ी समस्या यहाँ खड़ी हो गई है। साथ ही साथ हमने देखा कि आम लोगों ने तो यहाँ के लेक्स पे कब्जा किया ही किया, सरकार ने भी कब्जा करके बहुत सारी सरकारी बिल्डिंग बना दी, जैसे कि आप मैजेस्टिक रेलवे स्टेशन लीजिए, मैजेस्टिक का बस स्टैंड लीजिए, विधानसौधा विकास सौधा को आप ले लीजिए, वो भी सुना मैंने, कंतीरवा स्टेडियम जो शहर के यहाँ से बहुत नज़दीक है वो भी लेक पे बना हुआ है। तब आप लोग इतनी शांत चुप क्यों थे?
नहीं देखिए, मेरे बिल्डिंग के बगल में एक बड़ा वाला होस्केरेहल्ली लेक है, बड़ा वाला लेक, उसका बीचों बीच रास्ता बना रहा है, लेक को कवर कर दिया है, कब्जा कर दिया है। और जोसेफ होवर नाम का जर्नलिस्ट फ्रेंड है, वो एक्टिविस्ट भी है, इतना लड़ाई किया, वीडियोस निकाला, हमारे बिल्डिंग के अपार्टमेंट के रेसिडेंट्स जाके उधर बहुत प्रोटेस्ट किया, सिग्नेचर कैंपेन किया, कोई फ़ायदा नहीं होता है। वीडियोस आप लगाइए, हज़ारों लाइक्स आ जाएगा, खाने।
इन्होंने एक आर्टिकल लिखा था जिसमें यह लिखा था कि विकास होना चाहिए, लेकिन विकास बहुत काफ़ी उसको सेंस, बहुत ही सेंसिटिव वे में करना चाहिए। जैसे कि एमजी रोड को ले लें, एमजी रोड से अनिल कुंबले सर्कल, वहाँ जो मेट्रो बना तो बड़ी संख्या में पेड़ों को काटा गया। ठीक अनिल कुंबले सर्कल से अंडरग्राउंड मेट्रो शुरू हो जाता है जो काफ़ी लंबा है, कई किलोमीटर तक का है। इन लोगों का यह कहना था कि अगर ब्रिगेड एमजी रोड पर भी अंडरग्राउंड मेट्रो बनाया जाता तो कम से कम बड़ी संख्या में पेड़ों को कटने से बचाया जा सकता था। उतना ही नहीं, आप इंदिरा नगर को ले लीजिए, वहाँ भी बहुत पेड़ कटे, वहाँ भी अंडरग्राउंड बनाया जा सकता था। फिजिबिलिटी थी लेकिन सेंसिटिविटी नहीं थी और इस वजह से काफ़ी नुकसान इस शहर को हुआ और जगह जगह पर यहाँ बना दिए गए सीमेंट के रोड। और जब सीमेंट के रोड बनाए गए तो उससे हालत ये हो गई कि ग्राउंड वाटर रिचार्ज नहीं हो रहा है। तो ये सारी समस्याएं यहाँ पर हैं। सरकार जब चाहे इन समस्याओं का समाधान निकाल सकती है, लेकिन समाधान नहीं निकल रहा और इस वजह से यहाँ पर पानी की कमी है, यहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी बढ़ गया है इन दिनों में।
जी।
बिल्कुल।
अब देखिए इस समर में कितना एसी सेल्स बढ़ गया, इतना धूप था, we have never experience that kind of a heat wave. और आप कब्बन पार्क दिखा रहे थे, इधर रोज मॉर्निंग और इवनिंग वॉकर्स जो आते हैं, they have fought every day, लड़ाई कर कर के इसको प्रोटेक्ट किया है।
तो ये बता रही है कि किस तरह से उन्होंने इस कब्बन पार्क को इन लोगों ने अपनी कोशिश से प्रोटेक्ट किया और, और ये कोशिश आगे भी जारी रहेगी और शायद इसीलिए इस शहर की हालत दूसरे शहरों से थोड़ी बेहतर है।
जी बिल्कुल, कोशिश सबकी यही है कि जो अपने शहर, अपने इलाके का ग्रीन कवर है उसको नुकसान ना पहुंचे। और आगे बढ़ते हैं। भारत हमेशा से कृषि प्रधान देश रहा है, लेकिन बदलते मौसम और बदले हालात के साथ बेहद ज़रूरी है कि खेती के तरीकों में भी बदलाव लाया जाए। एक तो पानी की कमी और जो नदियां हैं या तो वो सूख रही हैं या फिर औद्योगिक और अन्य कचरे की वजह से जहरीली हो गई हैं। इसलिए तरीके ढूंढने होंगे कि कम पानी के साथ ज़्यादा उपज कैसे हो। साथ ही कीटनाशकों का बेहिसाब इस्तेमाल भी ज़मीनों को बर्बाद कर रहा है। इसका मुकाबला करने के लिए ऑर्गेनिक खेती पर भी जोर देने की ज़रूरत है।
तो जो लगातार गर्मी बढ़ रही है उसकी वजह से खाने पीने का भी एक संकट खड़ा हो रहा है। बहुत गर्मी से फसलों को नुकसान पहुंच रहा है। आपको इस ग्राफिक के ज़रिए दिखा रहे हैं कि तापमान बढ़ने से गेहूं की फसल को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है और गेहूं की बालियों में ग्रोथ रुक जाती है। कई इलाकों में सिकुड़ रहे हैं गेहूं के दाने। दुनिया भर में तापमान बढ़ने से पैदावार पर असर पड़ रहा है। जैसे मक्का, सोयाबीन, गेहूं की पैदावार में 16 से 20 प्रतिशत की गिरावट आई है। 2050 तक वैश्विक खाद्य उत्पादन जो है वर्ल्ड फूड प्रोड्यूस, उसमें 6 से 14 फीसदी की गिरावट की बात कही जा रही है। और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त खास मेहमान मौजूद हैं। यहाँ स्टूडियो में हैं डॉक्टर एन सुभाष, जो हेड हैं division of agricultural physics ICAR IARI New Delhi. Aparna Rajagopal प्रमुख हैं बीजॉम फार्म की और अभिषेक जैन हैं डायरेक्टर सीईईडब्ल्यू के। डॉक्टर एन सुभाष, खेती में जो इस तरह की फूड सिक्योरिटी में एक समस्या है, इसका समाधान क्या आपको लग रहा है कि हमें करना क्या चाहिए अब?
देखिए, खेती में जो अभी बहुत तरह के चैलेंज आ रहे हैं, उसमें सबसे एक बड़ा चैलेंज है कि हम लोगों ने मिट्टी पे ध्यान देना छोड़ दिया है और मिट्टी खेती की फाउंडेशन है। इस देश में लगभग आधे से ज़्यादा मिट्टी है जहाँ पे ऑर्गेनिक कार्बन एकदम कम हो चुका है और उसका एक बहुत बड़ा रीज़न है कि हम सिर्फ खाद के ज़रिए, जो उर्वरक है, जो फैक्ट्री का उर्वरक है, उसके ज़रिए हम सिर्फ खेती पे निर्भर हो रहे हैं।
हम्म। जी।
तो मिट्टी को दोबारा रिवाइव करना बहुत ज़रूरी है। पानी हम बहुत सब लोग समझते हैं कि पानी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, बट मिट्टी भी इसी तरह से एक बहुत बड़ा नेचुरल एसेट है, नेशनल एसेट है। जब तक मिट्टी पे आप ध्यान नहीं देंगे तो खाना जो है वो आपका नहीं आएगा। और दूसरा चीज़ है कि हम जब पौधों को देखते हैं, हम सिर्फ पौधों को ऊपर से देखते हैं, ये नहीं देखते कि पौधा जड़ से नीचे कितना ग्रो कर रहा है। जितनी ज़्यादा जड़ें लंबी होती हैं उतना ही वो न्यूट्रिशन साइकिल होता है मिट्टी में, और जब बाढ़ें आती हैं, ड्राउट आते हैं, तो पौधे ज़्यादा देर तक सर्वाइव करते हैं। तो बहुत ज़्यादा जो ऑर्गेनिक प्राकृतिक खेती वाली जो तकनीक है वो इसमें आपको बहुत मदद करती है कि किस तरह से जड़ों को मजबूत किया जाए और कम बाहरी इनपुट्स डालने की बेसिस पे फिर भी पौधों में जान रहे।
जी जी। चलो डॉक्टर सुभाष, जो इस चर्चा को आगे बढ़ाएं तो Climate Change का जो इफेक्ट है या जो इम्पैक्ट है वो हमारी खाने की प्लेट में किस तरह से दिखाई दे रहा है?
या एक्चुअली Climate Change के वजह से 2030, 2050 ये बात करते हैं, उस समय टेम्परेचर में गिरावट, टेम्परेचर में इंक्रीज होने का संभावना है, 2 टू 3 डिग्री इंक्रीज होने का संभावना है। सपोज एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, हम गेहूं का बात कर रहा था बीच में, तो गेहूं में क्या हो रहा है, वो मार्च में टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो उसी समय इसका मिल्की स्टेज बोलते हैं, तो मिल्की स्टेज में टेम्परेचर बढ़ गया मीन्स वहाँ दाना बनते हैं, वो छोटा बन जाता है, तो इसी के वजह से 20 टू 25% रिडक्शन होने का सम होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और 2030 में और 2050 में टेम्परेचर का इंक्रीज होने का संभावना है, बेस्ड ऑन दी ये ग्लोबल सर्कुलेशन मॉडल्स है, उस मॉडल्स प्रोजेक्ट किया है, तो उसी के वजह से गिरावट होने का संभावना है।
जी।
तो हम लोग क्या करते हैं, नया नया वैरायटीज़ डेवलप करते हैं, सो that वो वैरायटीज़ ये हीट टॉलरेंट को, टेम्परेचर टॉलरेंट वैरायटीज़ कहा जाता है,
हम्म।
जी।
इसी टाइप का टॉलरेंट वैरायटीज़ बनाते हैं।
पर डॉक्टर सुभाष, जो सॉइल रिप्लेनिश करने की बात इन्होंने की अभिषेक ने, वो किस तरह से करें, क्योंकि मट्टी ख़राब हो गई है जब उसकी प्रोडक्टिविटी ही कम है और उसके ऊपर से खाद इतना डाल रहे हैं और फिर ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ जाते हैं जो कि रियली ऑर्गेनिक भी नहीं रही क्योंकि मट्टी में पहले ही इतने पेस्टिसाइड हैं, तो उसके लिए रिप्लेनिश कैसे किया जाए सॉइल को?
ये नहीं, रिप्लेनिश करने के लिए ये लॉन्ग टर्म एक्सपेरिमेंट करते हैं, इवन हमारा इंस्टीट्यूट भी है, आईआरआई है, हम ये करते हैं लॉन्ग टर्म एक्सपेरिमेंट करके ये पाया गया है। सपोज आपका इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट कहलाते हैं, इसमें केमिकल के साथ एफ I am और ग्रीन मैन्योरिंग भी ऐड करके सपोज आप कृषि करेंगे तो ऑटोमेटिकली सॉइल का हेल्थ इंक्रीज होने का ये है, और particularly soil organic carbon increase हो जाएगा।
हम्म। जी।
आप ये सोचिए, ये ट्रॉपिकल रीजन है, यहाँ पर ये सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन जल्दी ये हो जाता है,
हम्म।
हम्म, हम्म।
डिप्लीट हो जाता है, तो ये टेम्परेचर इंक्रीज होने के कारण तो ऑटोमेटिकली हम लोग क्या करना है, इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट का तत्व अपनाना है।
जी। पर अपर्णा यहाँ पर किसान हैं खुद एक, अपर्णा आपने कोशिश की है sustainable फार्मिंग क्या एक वाकई sustainable चॉइस है, आसान चॉइस है किसान के लिए?
एक्चुअली एग्रीकल्चर में बहुत प्रॉब्लम्स हैं अभी।
हम्म।
uh, दस साल से हम uh, एक मॉडल फार्म तैयार किए हैं जिसमें हमने ओपन फील्ड्स में भी हम ग्रो कर रहे हैं और एक फूड फॉरेस्ट भी तैयार किया है।
हम्म। हम्म।
And we are doing integrated regenerative sustainable farming, मतलब हमारे साथ जानवर भी काम करते हैं, हमारे एक एनिमल सेंचुरी है and without the animals we can not grow.
hmm. हम्म। हम्म। hmm.
So what we have learned, हमने क्या सीखा है कि uh, इसमें कई जो हमारे टाई ट्राइड एंड टेस्टेड पुराने तरीके हैं, जैसे कि Intercropping, multi cropping, companion planting, मिश्रण खेती जो बोलते हैं, क्रॉप रोटेशन, फसल चक्र, एंड uh, इसके साथ आपको वाटर कंजर्वेशन, सॉइल बिल्डिंग,
हम्म। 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 हम्म।
हम्म।
ये
पर आप जैसे किसानों का जो प्रोड्यूस होता है जब मार्केट में आता है तो महंगा होता है दूसरे प्रोड्यूस के मुकाबले, तो आपको लगता है इस, इस सोच में बदलाव होना चाहिए?
जी not not really. हाँ, तो डिफरेंस बिटवीन दोनों में ये है, केमिकल फार्मिंग में वो धीरे धीरे ज़मीन बंजर होना शुरू होता है because of the high use of urea, but with organic और नेचुरल फार्मिंग सॉइल बिल्डिंग के वजह से आपका पैदावार बढ़ता जाएगा, ज़्यादा होता जाएगा।
hmm.
तो इसके लिए हमें ट्रेनिंग देना चाहिए, हैंड होल्डिंग करना चाहिए फार्मर्स का। हमारे जैसे मॉडल फार्म्स या इनके जैसे ऑर्गेनाइजेशंस को मॉडल फार्म्स के training, hand holding, seed banks, fodder banks, ये सब क्रिएट करना चाहिए ताकि
तो अपर्णा, ये एक हमेशा जैसा सिक्ता ने पूछा, ये फार्म प्रोड्यूस घटने की बात और ऑर्गेनिक चीज़ें महंगी, ये बहुत जगह देखा जाता है कि अगर आप बिना यूरिया के उत्पादन करें, जैसे सिक्किम एक राज्य है जहां ऑर्गेनिक खेती रही और वहाँ जो मना है खाद इस्तेमाल करना, पर प्रोड्यूस कम होता है शुरुआत में, तो वो प्रॉफिटेबल नहीं रहता।
जी जी जी
पर आप लोग किस तरह से इसको मैनेज कर रहे हैं और क्रॉप रोटेशन यानी बदल बदल के फसल लगाना, उससे मिट्टी की जो उपजाऊपन है वो कितनी बढ़ती है, कैसे करती हैं आप?
या यस। सो एक तो पहले ये बात है कि एकदम से या एक सीज़न में ये बदलाव नहीं ला सकते हैं, ये एक धीरे प्रोसेस है।
नहीं हो पाएगा जी।
तो हम खुद भी फार्मर्स को ये एडवाइस करते हैं, अगर आपके पास दस बीघा है तो पहले दो बीघा में शुरू करना, उस फिर धीरे धीरे उसको आप बढ़ाओ।
हम्म। हम्म।
फिर हमारा ये भी what you call we have a duty कि वो सप्लाई चेन क्रिएट करें,
हम्म।
जी।
आ, उनको सेल्स के लिए कोऑपरेटिव्स बनाएं, कॉटेज इंडस्ट्रीज बनाएं। ये एक चीज़ से नहीं सॉल्व हो सकता है। विलेजेस को हमें बहुत अच्छे से एग्रीकल्चर जोन्स तैयार करना है जहाँ पे पानी है, जहाँ पे like for instance UP, it's a blessed state, सारे नदियां हैं, स्नोफेड रिवर्स हैं, एलुवियल सॉइल है और एक beautiful zero to forty five degrees का सीज़न है।
हम्म।
इसको एक स्पेशल एग्रीकल्चर जोन स्टेटस देना चाहिए जिसके अंदर हमें agriculture colleges, training programs, veterinary colleges.
आप जो सुझा रही हैं अपर्णा, इसको अभिषेक, जो हम इसको और समझना चाहें, अपर्णा एक जागरूक किसान है, वो जानती है उन्हें क्या करना चाहिए और भविष्य के लिए, हमारे भविष्य के पर्यावरण के लिए क्या सही है। लेकिन हमारे देश के अंदरूनी इलाकों में जो किसान है, वाकई क्या वो इन मुद्दों को या इन चीज़ों को समझ पा रहे हैं? उनके लिए तो प्रोड्यूस है, जो पैसा जिससे आप वो पैसा कमा जाए कमा पाएँ वो वही उगाएंगे।
बिल्कुल, तो किसान कुछ हद तक समझते हैं, इसीलिए जो अपना खाना वो उगाते हैं वो बिना केमिकल के उगाते हैं, उसी फार्म में जिसके लिए वो बाकी बाज़ार के लिए उगा रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
पर किसान को पैसा चाहिए। अब किसान को इन्फॉर्मेशन आज की डेट में किससे मिल रही है? वो खाद्य कंपनियों से मिल रही है, पेस्टिसाइड कंपनियों से मिल रही है।
गवर्नमेंट की एक्सटेंशन सर्विस बहुत कम पहुंचती है किसान के पास, बट कंपनियों की एक्सटेंशन सर्विस पहुंच रही है किसानों के पास। तो हमें उसको बदलने की ज़रूरत है, किस तरह से किसान को जागरूक किया जाए। दूसरी चीज़ ये है कि हम सिर्फ यील्ड पे फोकस करते रह जाते हैं कि हमने इस खेत में इस सीज़न में कितना उगा लिया, ये नहीं देखते कि उससे पहले सीज़न में कितना उगा सकते हैं, उसके बाद के सीज़न में।
हम्म।
आधा देश इस, इस देश में आधी खेती जो होती है वो रेनफेड होती है, मतलब साल में एक बार खेती की जाती है। कुछ कुछ नेचुरल प्रैक्टिसेस ऐसी हैं कि आप उसको एक से दो या तीन में भी कर सकते हैं। तो अगर आप एक में भी यील्ड कम आया तो अपने तीन बार करने पे भी खाने की आपूर्ति हुई और आमदनी की आपूर्ति हुई।
जी। हम्म। हम्म।
तो इस तरह से ये चीज़ें जो हैं,
हम्म।
पर कंज्यूमर्स की मांग भी बदलनी चाहिए डॉक्टर सुभाष, क्योंकि अगर सर्दियों में हम तरबूज क्यों मांगते हैं?
तो ये
देखिए कंज्यूमर है, कंज्यूमर जो मार्केट में अवेलेबल है वो ले लेते हैं।
हम्म।
देखिए और फार्मर्स भी कहाँ बेनिफिट मिलेगा, they will grow the same crop.
Hmm.
Suppose in the western UP they are growing,
पर आपको लगता है एक cycle है, कंज्यूमर्स को भी बदलाव लाना चाहिए?
बदलाव ये देखिए एक पूरा ट्रांसफॉर्मेशन है, दैट मीन्स फूड ट्रांसफॉर्मेशन कहलाते हैं, ये पूरा चेंजेस है।
तो ये जो जी, जो आपके संस्था है I C A R, I R I, आप डिवीजन ऑफ एग्रीकल्चरल फिजिक्स से हैं, क्या शोध इसमें नया ऐसा हुआ है and how do you see this कि इम्प्लीमेंट
हम्म।
देखिए हमारे पास दो रिसर्च करते हैं हम लोग प्रिसिशन एग्रीकल्चर में।
हो पाएगा ये ऑन अ मास स्केल?
देखिए अभी संसाधन संसाधनों का कमी है, रिसोर्सेस का कमी है, बेसिकली वाटर का कमी है, ये सॉइल हेल्थ इंक्रीज करना है, और इसी के लिए हम प्रिसिशन फार्मिंग दैट में कैसे कर सकते हैं वो भी ठीक है, प्रिसिशन फार्मिंग कर सकते हैं ये लार्ज स्केल में, लेकिन
हम्म।
जी।
छोटा छोटा फार्मर के खेत में कैसे प्रिसिशन फार्मिंग लाना है उसी के लिए शोध हम लोग कर रहा है।
जी। हम्म।
शोध कर रहे हो, फिर वो उन लोगों तक कैसे पहुंच पा रहा है?
ये शोध करने के बाद सपोज एक टेक्नोलॉजी डेवलप कर दिया, उसी डेवलप करने के बाद इसको फार्मर के फील्ड में टेस्ट करते हैं, देन उसके बाद इसको वैलिडेट करते हैं,
हम्म।
हम्म।
देन हमारे पास आईसीआर में एक एक्सटेंशन विंग है, केवी केस,
जी।
जी।
किसान कृषि विज्ञान केंद्र से अराउंड फाइव सेवन फिफ्टी कृषि विज्ञान केंद्र से, उसी के थ्रू हम
आप
तो
फार्मर्स फील्ड में लेकर
इंफॉर्मेशन
आप लोग जो
जाते हैं।
पहुंचाते हैं।
बात कह रहे हैं कि एक साइकिल है, कंज्यूमर की तरफ से भी डिमांड अगर उस तरह की आएगी तो किसान भी अपने खेती के तौर तरीकों में बदलाव लाएंगे, sustainable खेती की तरफ वो बढ़ेंगे।
या
आप तीनों का बहुत शुक्रिया इसे समझाने के
तो कृषि विज्ञान,
thank you.
लिए। तो उम्मीद करते हैं हमारे दर्शक जो सुन रहे हैं कि आ, सर्दियों में तरबूज ना मांगे और गर्मियों में, सर्दियों में आम, बिल्कुल मौसमी सब्जी और फल खाएं और उसकी डिमांड करें।
बहुत बहुत धन्यवाद। जी। sustainable, लोकल, जिस जब जिस मौसम का है वो करें और जो आपके आसपास उगता है वो करें। इसकी लगातार बात होती रही है। बहुत धन्यवाद आप लोगों का, इस पर शोध भी कर रहे हैं और लोगों तक, आम लोगों तक पहुंचे ये सब जानकारी, इसलिए हमारा भी मकसद यही है आपको यहाँ बुलाने का। धन्यवाद आपका। और एक और आपको फिर से याद दिला दें कि ये जो टेलीथॉन हमारा चल रहा है इसमें आप भी हिस्सा ले सकते हैं। आप अपने सवाल हमें भेज सकते हैं, सुझाव जो हैं वो हमें भेज सकते हैं। क्यूआर कोड आप स्कैन करिए और अपने सुझाव जो हैं वो आप हमें भेजिए। तो गर्मी में पिघलते और बारिश में जो ढहते शहर हैं उसके लिए आपका सुझाव क्या है, आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। ये है व्हाट्सएप नंबर जिस पर आप हमें ये अपने सुझाव भेज सकते हैं।
तो पानी की समस्या से जूझने के लिए नए तरीके खोजने की जरूरत है, लेकिन अगर आप पीछे मुड़कर सदियों पुराने तौर तरीके समझें और अपनाएं तो बात बन सकती है। यही सबक सिखा रहा है राजस्थान का डीडवाना शहर, जहां पुराने कुंड तो बने हुए हैं, नए कुंड भी बनाए जा रहे हैं।
डीडवाना शहर नमक झील के किनारे और खारे पानी की पट्टी पर स्थित है, जिसके कारण यहाँ का भूमिगत जल खारा और अनुपयोगी है। पुराने समय में इस समस्या के निदान के लिए शहर के आसपास तालाब बनवाए गए, लेकिन जब नगर पर कोई आक्रमण होता तो शहर के दरवाजे बंद कर दिए जाते। ऐसी स्थिति में यहाँ घरों में इन कुंडों या हौद का निर्माण कराया गया। यही नहीं, नगर के मंदिरों और मस्जिदों में भी कुंडों का निर्माण कराया गया। गुप्तकालीन सरकी माता मंदिर में भी प्राचीन कुंड की मौजूदगी इस बात का प्रमाण है कि डीडवाना शहर में कुंड प्रणाली सदियों से चली आ रही है। नगर के लगभग सभी मंदिरों में पूजा पद्धति में कुंड के जल का प्रयोग होता है। वहीं लगभग 950 साल पुरानी किला मस्जिद सहित लगभग सभी पुरानी मस्जिदों में भी कुंड बने हुए हैं, जिनका पानी आज भी इस्तेमाल किया जाता है। वर्तमान में नए बना रहे घरों में भी हौद यानी कुंड का निर्माण करवाया जा रहा है।
मैं इस वक्त किला मस्जिद की इस भूमिगत हौद में हूँ। ये हौद लगभग साढ़े नौ सौ साल पुरानी है, जब इस मस्जिद का निर्माण किया गया था। आप देख सकते हैं इस हौद में पानी भरा हुआ है और बीचों बीच एक कुंड भी है। ये कुंड इसलिए बनाया जाता था ताकि जो पूरे हौद का जो कचरा है या गंदगी है वो इसमें आ सके और यहाँ से इसकी सफाई की जा सके। आज भी हौद में पानी भरा हुआ है और आप देख सकते हैं किस तरह से पूर्वजों की जो सोच थी पानी बचाने को लेकर किस तरह से कामयाब रही थी और आज भी यह जल संरक्षण के तौर पर काम आती है।
डीडवाना में एक तो पानी की कमी थी और दूसरा यहाँ जो भी पानी था वो खारा था। तो इसका हल उन्होंने ये समझा, ये सोचा कि हर घर में अगर अपन उसका स्टोरेज करें तो शायद इससे कुछ सुविधा मिले। तो पुराने घरों में बहुत बड़े बड़े हार्वेस्टिंग सिस्टम थे और बड़े बड़े होज थे। उन होजों में वो साल भर का पानी इकट्ठा करते थे, उसी को पीते थे, उसी से खाना बनाते थे और उसी को काम में लेते थे। ये हार्वेस्टिंग सिस्टम बहुत पुराने समय से डीडवाना में चला है।
वर्षा का पानी इकट्ठा करना यहाँ की परंपरा रही है। आज डीडवाना नगर के पुरानी बस्ती में कोई भवन, कोई मकान ऐसा नहीं है जिस मकान में कुआं नहीं, होद नहीं हो, और आसपास में अगर कुआं भी है तो भी उन्होंने कुएं के पानी से ज़्यादा महत्वपूर्ण वर्षा के पानी को माना और वर्षा के पानी के संग्रहण की व्यवस्था प्रत्येक घर में डीडवाना की एक परंपरा रही है।
ये कुंड शहर के लोगों को पेयजल उपलब्ध कराते थे। चूँकि डीडवाना शहर 2000 साल पुराना बताया जाता है, तो इस लिहाज से इस प्रणाली की जन्मस्थली भी डीडवाना को माना जा सकता है। ये कुंड प्रणाली आज के वाटर हार्वेस्टिंग का प्राचीन रूप है। कुंड प्रणाली में घरों की छत से वर्षा जल को टांके में एकत्रित करने का प्राचीन और वैज्ञानिक तरीका है, जिसके तहत मकान निर्माण के तहत क्षेत्रफल और आवश्यकता के अनुसार लंबा चौड़ा या गहरा गड्ढा खोदा जाता है, जिसका आकार गोलाकार या आयताकार हो सकता है। इसके बाद चुने हुए पत्थर से इसकी दीवारें और फर्श बनाया जाता है। कुछ कुंडों में उतरने के लिए सीढ़ियां भी बनाई जाती हैं।
किला मस्जिद की इस होद के मुहाने पर हम बैठे हैं। ये उस होद का गेट है जहाँ से नीचे उतरा जा सकता है। यहाँ आप देख सकते हैं बाकायदा सीढ़ियाँ बनी हुई है जो होद के बिल्कुल तल तक जाती है, ताकि कोई आवश्यकता पड़ने पर या ज़रूरत पड़ने पर होद की सफाई की जा सके और ज़रूरत पड़ने पर पानी निकाला भी जा सके।
डीडवाना शहर ने जिस प्रणाली को सदियों पूर्व अपना लिया था, वो आज की आवश्यकता बन गई है। प्रकृति के अनमोल खजाने जल को सहेजने का कार्य डीडवाना के लोगों ने सदियों पूर्व प्रारंभ किया था, उसे ये शहर आज भी जारी रखे हुए है। इस कारण इस शहर को जल मित्र की संज्ञा दी जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ऐसे में इस शहर की ये उपलब्धि राष्ट्रीय स्तर पर होनी चाहिए और ये शहर आभा नगरी के साथ ही जल संरक्षण की नगरी के नाम से भी जाना जाना चाहिए।
प्रकृति के अनमोल खजाने पानी को सहेजने का जो काम सदियों पहले डीडवाना के पूर्वजों ने प्रारंभ किया था, उसे डीडवाना के लोग आज भी जारी रखे हुए हैं। इस कारण डीडवाना को जल मित्र की संज्ञा दी जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। जरूरत इस बात की है कि डीडवाना शहर से अन्य शहर भी सीख लें और पानी बचाने में अपनी भूमिका निभाएं। वहीं डीडवाना की ये उपलब्धि राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाए और इसे आभा नगरी के साथ ही जल संरक्षण की नगरी के रूप में भी जाना जाए। डीडवाना से जहीर अब्बास उस्मानी, एनडीटीवी।
और चलते चलते आपके लिए एक सवाल जिस पर आप अपनी राय हमें क्यूआर कोड के जरिए स्कैन कर कर दे सकते हैं और अपना जवाब भेज सकते हैं। सवाल ये है कि क्या गर्मी बारिश से लड़ने के लिए बनी मौजूदा व्यवस्था फेल है?
आपको बता दें कि वर्तमान में कहीं ज़रूरत से ज़्यादा बारिश पड़ रही है तो कहीं सूखा, कहीं सूखे के बाद अचानक से बाढ़ आ जाती, पता नहीं चलता कब बारिश होगी कब गर्मी पड़ेगी। इन सब के बीच सवाल वही है कि बारिश गर्मी से लड़ने के लिए व्यवस्थाएं सही हैं या नहीं।
तो आप अपने जवाब हमें भेजिए इस क्यूआर कोड को स्कैन करके और आपके सुझाव का हमें इंतज़ार रहेगा। तो आज टेलीथॉन में हमारे साथ इतना ही। हमारी कोशिश ये रही कि हम ये समझें कि किस तरह हम अपने शहरों को बेहतर करें, अपने घरों को बेहतर करें और कैसे अपने शहरों को हम हीट आइलैंड बनने से बचाएं ताकि जलवायु परिवर्तन का असर उससे कम से कम हो। और ये कहना गलत नहीं होगा कि आखिर में बैक टू बेसिक्स जैसे हमने शुरुआत की थी उसी की तरफ बढ़ने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, और आज इस टेलीथॉन में इतना ही, लेकिन NDTV India में लगातार खबरें जारी रहेंगी। नमस्कार।